ओम्धूर हुवा सहा तक्सवितुल्वरिल्यम् भर्गो देवस्या देविली दियो यो नहा के जोगो दयात कि अन्यक्ताय। कि मेरे जरोद पड़ेगी क्योंकि मुझे संचारं का गारेक्रम सोंपा है, तो मैं अपना कारीतर हूँगा बाकि ये शारा जो कारीतरम है ये श्रीप प्रधान जी जो आज ये प्रति मिल्दी सभादिल्दी है उसके परधाम और आचारिये अप को अधररनिये और के आजुका सब्सक्रा अचारिय वाना चाहिए पालजी सनुने है। मैं इनिया आचाहिए आज की सभापती में होता है। आदड़निये धरू UK को सभापती ने धर्मौ जी को सबाघार क्यों आज नियुक है। मैं सबसे पहले आप सभी का दिर्नेवाद करती हैं सभा में उपस्तित मौलाना अब्दुल्ला तारी जनाब साथ और पंड़त महिंदर बालारे जी ये दोनों हमारे वक्ता हैं पंद्रा पंद्रा मिरिट का समय दोनों के लिए है मेरे सहयोगी के रूप में घड़ी जब 14 मिनट हो जाएंगे तो पुड़ा सा हलका सा इशारा करने के लिए एक बार ऐसा करके इशारा करें अगर कभी एक मिनट कम हो गया तो आगर आप ये समझते हैं कि वो विशेर समात होगा आप भली भाती कियान रखेंगे अगर आप कोई ये समझते हैं कि उनको कुछ पात ध्यान दिलानी है तो आप चिक लिख करके संब्दित विद्वान को दे सकते हैं लेकिन बीच में बोलेंगे नहीं उससे उनका ध्यान बढ़ता है किसी का भी हो ध्यान बढ़ेगा अच्छा नहीं आज का हमारा गोस्ट का विशे रहेगा क्या स्लाम शांती ही सिखाता है या चाहता है हमें जिखाता है थेका स्लाम शांती ही सिखाता है ये शब्द सभा के अध्यक्ष बहुत है माननी है विद्वान गण और प्रिये बंधो मुझे इस विशे पर आप से कुछ कहना है कि क्या इसलाम शान्ती ही सिखाता है और शान्ती ही सिखाता यही शब्द भी मैंने सुना और मैंने किसी जगा कोई सुझा और नहीं दिया कलकि मैं उसे पसंद कर रहा हूँ और उसे मैंने स्विकार किया यही शब्द आया साथ में तो इससे मैंने इस कर दिये समझा के शान्ती ही सिखाता है और अशान्ती नहीं सिखाता है तेकि सिखाता है तो और भी बहुत सी चीज़े हैं तेकि अशान्ती नहीं सिखाता है शान्ती ही सिखाता है इसलाम शब्द का अर्थ है शब्द दो अर्थ है शब्द कोश में दिक्ष्णरी में अर्भी भाषा में एक अर्थ है शान्ति और दूसरा अर्थ है संपूर नात्म समर्पण इश्वर की जिसने हमें यहां पैदा किया हम अपने इच्छा से यहां नहीं है जिसने हमें यहां मजूद कर दिया उसकी इच्छा के प्रतियप संपूर नात्म समर्पण तो यह गुडात्मक शब्द है समझा यह जाता है किसी धर्म विशेश का नाम हुआ नाम तो है लेकिन नाम यह एड्यक्टिव है यह गुडात्मक शब्द है और जिसकिसी ने भी अपनी इच्छाओं को इश्वर की इच्छा को जान कर जानने में मत्वेश हो सकता है इश्वर की इच्छा को जानकर उसके प्रतीत पूर्ट तया अपने आपको समर्पित किया इसलाम की परिभाशा में वो मुस्लिम है चाहे जहां जन्मा हो और चाहे किसी मुसल्मान के घर जन्मलिया हो जो यहां कहलाते हैं मुसल्मान और उसने अपनी इच्छाओं को इश्वर की इच्छा के प्रती समतित नहीं किया तो वो सरकारी रिकॉर्ड में तो मुसल्मान कहलाते हैं लेकिन इश्वर की सूची में वो मुसलिम नहीं होंगे मुसलिम के घर मुसलिम जन्द नहीं लेता अगर सोच समझ कर सोच विचार के साथ में अपने विवेग के साथ में उसने समर्वर किया है तो वो मुसलिम है इसलाम का ये दावा है कि 1400 साल पहले अपसे ये 1429 वर्ष शुर्व महुम्मद सहाब ने इसलिल्ला अले वसल्म परशानते हो उन्हों ने तो ये कोई नया धर्म इसकी सापना नहीं कि वो इसके सापक नहीं थे सापक भी नहीं थे अगर 1400 साल पहले वो मुक्ती का कोई नया मार्ग बदा जाएंगे तो उससे पहले के लोगों की मुक्ती कैसे होगी अगर 2000 साल पहले इशु, इसा, मसी मुक्ती का कोई नया मार बढ़ा जाएंगे तो उससे पहले के लोगों की मुक्ति नहीं होगी दुनिया में जब से मानौ है संसार में धर्म तो वहां से चला रहा है उसे हम अर्बी में इसलाम कहते हैं किसी और भाषा में कुछ और कह सकते हैं उसका एक गुणात्मक नाम जो है वो इसलाम है अर्बी भाषा में दुनिया में जब से मानौता है कि इसलाम ने हमें ये बताया कि इसलाम के जो अंतिम गरंथ है पुरान उसने हमें ये बताया पुरान इसलाम धर्म का अंतिम गरंथ है उसका एक मात्र ग्रंथ नहीं है ये बताया कि पुराई शरीफ की आयत है वलिकुल्ली उम्मतिन रसूल ईश्वर ने अपने दूथ हर कौम में, हर जाती में और हर देश में भेजे एक सिदान्थ और उससे हमें एक बात मालूम हुई यां भारत वर्ष में भी भेजे चाहे हम उनके नाम मालूम हो कि लोगों को चाहें ना मालूम एक दूसरा सिदान दिया पुराई शरीफ ने वह मारसल्ला में रसूली निल्ला बे लिसाने कौमी है जहां भी हमने अपने दूथ भेजे वह वहीं की भाषा में जिस कौम में भेजे जिस जाती में भेजे जिस छेतर में भेजे वहीं के लोगों की भाषा में वो संदेश लेकर गए ताकि लोगों की समझ में भी आए अगर फ्रांस में इश्मर के कोई दूथ इटली भाषा अब इटली की भाशा बोलते में चले जाए तो कुछ समझ में नहीं आएगा लेकिन जो मूल मानने दाएं हैं वो कभी नहीं बतली इसलिए कि जो बहुत सी परिभाशाएं हैं धर्म की उसका सारों खुलासा ये है कि जिसने हमें यहां मवजूद कर दिया हम अपनी इच्छा से नहीं है उसने हमसे क्या चाहा उसे धारन करने को धर्म कहते हैं मैंने सार रखा ये कोई एक परिभाशा नहीं उसकी इच्छा ऐसा नहीं हो सकता कि समय समय पर अलग-अलग हो अलग-अलग समधायों के लिए और अलग-अलग देशों के लिए अलग-अलग युगों में वो एक है तो इसकी इच्छा एक ही होगी इसलिए धर्म पहले इंसान से दुनिया के इस प्रिद्वी पर आया जिसे हम अर्वी में इसलाम कह रहे हैं और समय समय पर जब-जब लोग उसे भूले तो प्रिद्वी के किसी और छेतर में उसका प्रिशार प्रिशार करने के लिए उसको बदाने के लिए उस बात को बदाने के लिए जो लोग भूल गए थे किसी और छेतर में वहाँ की भाषा में संदेश आया और ये क्रम चलता रहा मुहमद स्लिल्लाव रे स्लिल्लम तक और उन्होंने इसी बात वही धर्म और वही मूल मानताएं जो आदिकाल से चली आ रही थी दुनिया के पहले इंसान से और शुरू के इंसानों से उन्ही को दोबारा कोई इंसानों को अन्मूल मानताओं को वापस दिया खुरान शरीफ से हमें अभी मैं जो कुछ कह रहा हूँ ये विशे से मैं ये शोदागंड को और बदा दू जो कि मुझसे कहा गया है ये उसे ये बताया गया कि शुरू मैं परिचे करहा हूँ कि इसलाम क्या है इसलिए उसके बारे में शब्द सुनने से लोगों के मन के अंदर और कुछ खलस वहमिया हो सकती है ताकि पहले मैं इसे इस्पर्ष्ट कर दूँ तो इसमें ज्यादा हिस्सा भी जो पहली बार मैं कह रहा हूँ उसमें ज्यादा भाग इसका है कि लोगों की ये समझ में आ जाए कि इसलाम है क्या पुरान शरीफ हमें ये संकेत दिये ये इशारा दिया कि यहां जो इश्वर की तरफ से समय समय पर इश्वर के दूट आए और हमारे भारत वर्ष में भी आए तो सबसे पहले दूट जो आए वो यहां भारत वर्ष में आए और पुरान शरीफ ने हमें ये इशारा दिया ये भी हमें पुरान शरीफी से इशारे इस संकेत मिले कि जो मानोता को उन दूटों के माध्यम से आदि ग्रंथ मिले वो वो है जिने आप वेद कहते हैं और यहां पर वेद के नाम से जाना जाता है इसलिए हमारी वेदों में आस्ता है उसके आदि ग्रंथों के रूप में इस हैसियस से यहां पुराई शरीफ में हमारी आस्ता है अंतिन ग्रंथ के रूप में और वेद में हमारी आस्था है इश्वर के आदि ग्रंथ के रूप में और हम ऐसा मानते हैं कि उनका संदेश मूल संदेश शैली बडली भाशा बडली कहीं कहीं उसके उपर उस जो मूल से दांत हैं उनको कहीं कहीं कार्यान्वित करने के कुछ विदियां में थोड़ा-थोड़ा सा मामूली परिवर्तन हुआ लेकिन मूल संदेश कभी बदला नहीं बेश से लेकर खुरान तक इसलाम के विशे में एक गलक स्वैमिया ये गलक स्वैमि बहुत जादा है और आज हमारा येही मूल विशे उसी की वज़़ा से ये विशे रखा गया है किसलाम में मारकाट की तालीम है, मारकाट की शिक्षा है इसलाम के मानने वाले आतनकवादी होते हैं हमसे ये भी जगा-जगा कहा गया ये बात बीच में बहुत चली कि ये तो ठीक है कि हर मुसल्मान आतंकवादी नहीं होता लेकिन हर आतंकवादी मुसल्मान ही होता है हमने उत्तर दिया हम चूंकि हमारे नजर में तो वेज़ से पुराम तक धर में एक रहा है हमने हमेशा यह कैसे लोगों के जिसे brainwashing कहते हैं वो हो गई है, जगा जगा धमा के रोज हो रही है, नकसलियों को आतंकवादी, लोग नहीं कह रहे हैं, उन्हें नकसलवादी कह रहे हैं, वो तो हिंदू है, हिंदू कोई धर्म का नाम नहीं है, लेकिन जो कुछ कैलाते है मुसल्मान नहीं है अगर श्रिलंका अंदर तामिल दाइगर दातन्क बाद की बात कर रहे हैं, तो वह को मुसल्मान नहीं हैं वह दुनिया के सब से बड़े आतन्क बादियों में से हैं, वह तो हिंदु धर्ममाले हैं in our glossy उल्फा के आतंकवादी आसाम में वो इसाई धर्म को मानने का दावा करते हैं पंजाब के अंदर और अभी जो एक धमाका हुआ बाबा के हाँ वहीं पंजाब के उसके अंदर वहाँ उसके बारे भी भी कहा जा रहा है कि शायद सिख आतंकवादी थे अभी ज़्यादा पुरानी बात नहीं सिख आतंकवाद बूब भूल जाते हैं उसे आतंकवाद नहीं समझतें हाँ, मुसल्माद और इसलाम के नाम पर भी जगा-जगा लोग आतंकवाद खेलातें बात सची ये है कि आतंगवादी ना मुसल्मान होता है ना हिंदू होता है ना सिख होता है ना इसाई होता है ये तो सिर्फ आतंगवादी होते हैं इसलाम का उससे कोई संबन नहीं अफसोस का विशे ये है और आगे जब अगले उसके अंदर मुझे जब से मैं मिलेगा तो मैं उसमें ये बताने की कुशिश करूँगा ये प्रियास करूँगा कि अस्तोस का विशेज ये है कि लोगों ने ये तो समझा कि इसलाम इसलाम के जिनों ने गलत समझा और गलत समझने की वज़ा से मुसल्मानों के बुरे कर्मों की वज़ा से बहुत से लोग उसकी दुश्मनी तक पहुच गे अपनी गलत फैमियों में अफिरांतियों में उन लोगों ने उनको जो कुछ पुरान में से बीच बीच में से काट कर गलत अंजाद में और गलत प्रसंग में जो कुछ बताया गया उसे सुनने के बाद उन्होंने ये कहा कि हाँ इसलाम के नहीं मानने वानों को मारने की और जान से मारने की शिक्षा देता है जो इसलाम के वो कहते हैं दुश्मन नहीं है गलत पहिमिया है लेकिन जो दुश्मन कहलाते हैं अफसोथ की बात है जो भी वही कहते हैं और जो मसल्मान अपने आपको आतंगवादी कहते हैं उन्होंने भी कुरान से उनको भी ऐसे ही ट्रेनिंग दी जाती है कि उनको निकाल कर סिखाने वाले प्रसंग से काट कर चीज़े बताते हैं और कहते हैं तुम्हारा इसलाम और तुम्हारा कुरान जिसे तुम मानते हो ये कहते हैं और वो अतंकवादी बन जाते हैं तो अब शक्ता तो इस बात की थी कि सारे लोग इस गलत तेमी को दूर कहते हैं और बजाय स्की के ये कहते कर्ाणं प्वाबंदी लगाई जाए और उन آयतों को गुरान में से निगाला जाए उन आयतों को प्रसंघ में देख'Tे और समझ्छते और यहां सबसे के ऊच्छा और अगे करेंगे और सब मिलकर उनके खिलाफ वापस में लड़ते अब ये बड़ी जीब बात है कि जो इसलाम के दुश्मन कहलाते हैं वो भी इसे आतंगवाद का धर्म कह रहे हैं और जो आतंगवादी इसमें से कुछ बन रहे हैं वो भी इसकी गलत व्याख्या करने के बाद वो जानते नहीं इसके विशे में और उनको बीच-बीच में इसकी चीज़ें दिखाकर उनकी भावनाओं को उत्तेजित कर दिया जाता है और उसके साथ में जो और चीज़ें हैं जिस प्रिसंग में उसे काट दिया जाता है तो यह इसकी और तफसील जो है वो थोड़े जो अगला बाद में मुझे समय मिलेगा मैं उसे बताने के प्रियास करूँगा इसलिए कि कुछ समय मेरा इसके अंदर निकला कि यहां यहां पर धर्म है जो धर्म चला रहा है वो एक धर्म चुरू से चला रहा है हमारे आदिवर्ण से लेके अंतिम ग्रंतर और उसके अंदर जब शांती जिसे हम कहते हैं शांती तो उसे कहते हैं कि इंसान अपने आपके अपने साथ भी शांत हो समाज के साथ भी शांतों और इन सबसे आगे बढ़ने के बाद वो इश्वर से भी लड़ नहीं रहा हो उसके लड़ाई उसके साथ भी संदी हो उसके विजार जो कुछ उत्रे चाहा उन सिद्धानतों से भी लड़ना रहा हो यह सारी चीजे मिलाकर आपस में शांती थापिश करती हैं यहां पर जो कुछ भी अभी कोई गलब वहां आएंगी बहुत हमारे सामने आचुकी हैं पहले से जगह जगह पढ़ते रहें फुस्तके पढ़ते रहें लेटरिचर आता रहा है सारी पर सामने आता रहा है है अभी उसके अंदर से विशेशकर जो चीजे आएंगी और उसका अगर इशारा संकेत दिया जायगा मैं उनकों में ऎहां पर समझाने कि मैं बात को प्रयास करूंगा और कोशिश करूंगा इस बात के साथ में कि इसलाम शानती चाहता है और शानती ही चाहता है और शानती नहीं चाहता इसलाम में बहुत फिर संख्षेप में आखरी बात अभी पहला जो मुझे समय मिला था अंतराल उसमें इतनी बात कहना चाहता हूं कि इसलाम में यहां यह कुरान शरीफ के अंदर, पहले इसकी शाली जो है, उसके बारे में समझ लें कि कुरान शरीफ के अंदर कोई एक विशे एक जगा नहीं है, यह इस तरगा की बुस्तक नहीं है यहां जैसे सूर्थे हो जैसे वेट के अंदर सूक्त होते हैं यहां सूर्थे होती हैं ऐसे सूक्तों के रूप में यह अलग-अलग संदेश हैं उन संदेश में बहुत सी बाते कहीं बार-बार आती हैं बहुत से उपदेशों के अंदर आती हैं किसी जगा उसको तफसील से कह प्रियास करूंगा कि वो सारी चीजें जिने लोग ये समझते हैं कि ये लोगों को परिशान करने के लिए हैं ये लोगों को मारने की वातें कुरान में कही गई हैं वो सिर्फ उन परिस्थितियों से संबंदित हैं जब युद्र की अवशक्ता बढ़ जाए शर्स उठाना ज कह सकता है कि अपने आसपास जाहें हमें शस्ष्य से लड़ते रहे और चर्स जुदाते रहीं और जो नहीं तो वो आधि घ्रंत है और ये अंतिम ग्रंत है तो हमें तो किसी जग़ाए पर शेयर जो मूल संदेश हैं वो हमें विद्रीज नहीं मालूं होते, और अगर शान्ती की बाद यहा होती है, तो शान्ती की बाक которых यूँखा जाए बरकते हैं, अगर पोई शान्ती आप लोग मोबाइल बन करनी किजिए आपके साथी अव शद्व बिच्राशंब रुनाई शद्व भबत बर्यमा शद्व इंड्र प्रियास पषिषन्व श्दू भिष्मु नुक्त्रमह पुझेपास्वामी जी महाराज, आदर असलमान की सभादध्ष महदे, और इस सभा में उपस्तित सभी धर्व प्रविस सज्जेंग्रावाज के सभी नहीं, इसके बीना भी मैं आवाज पोचा सकता हूं इस बादू हमारे ब्राताश्री जी जी बड़ ही सुन्दर ढंक से अपने वक्तब के माध्धम से इसलाम और शांती और इल्हाबी किताब और धर्म यद्पी विशे इसमें कई आ गए हैं और इसके जवाब में मैं केवल इतना ही कहना चाहिए कई बार कहा के धर्म पहले से है और अंत तक रहेगा परमात्मा का ग्यान पहले से है और अब भी है और पहला ग्यान इन्होंने बेद को माना है और अंतिम ग्यान इन्होंने कुरान के लिए कहा है पहला ग्यान अगर बेद है और अंतिम ग्यान कुरान है तो परमात्मा का ग्यान पूर्ण है या अपूर्ण अगर परमात्मा का ग्यान पूर्ण है तो पहले ग्यान में कौन सी बात की कमी रह गई थी जो अल्ला को दूसरे एडिशन में पूरा करना पड़ा इसका मतलब यह हुआ कि अल्ला के ग्यान में कमी आ गए और वो अगर हम वेद को छोड़ भी देते हैं इसलामिक से जहां से ही यह पता लगेगा कि अल्ला ने पुरान को सुरा बकर को यहीं से शुरू किया है अल्ला में जालिक अल्किताब लारईव फीह उदलिल्मुत्तकीन अल्लाजीन युमिनुन बिलगईब वयकिमुन सलात वम्मा रजकना हम युन से कूल लगेगादीन युमिनुन विमा उन्जिल आलेका वमा उन्जिल मिन कबलिक विं आखरत हम युकनून यहांपर लल्ला ने जिक फर्माया है कि अल्लाम में यह तेन अक्षर हो सकता याट एक अक्षर इसके वर्फे मतक्तियात कहा जाता है इसके अर्थ दुनिया वालों को मालूम नहीं है दूसरा शब्दाया जालिकिल किताब दाराई वफी कोई शब्ध वो शुबा की गुंजा इसनी इस किताब के अंदर इस किताब के अंदर पुरान के अंदर तो पुरान में शब्ध है या नहीं ये पाठकों के उपर निर्वर नहीं है लेखक ने खुद लिखा है कहा है कि मैंने जो कुछ भी लिखा सही सही लिखा इसमें संदेह के लिए अवकाश नहीं है अगर पाठक कहीं उसमें संदेह देख रहे हैं फिर भी पाठकों पर पतिबंद लगा दिया गया पहली बात दूसरी बात ये है कि पाठक को अगर स्वतंतर कर दिया गया होता कि पाठक उसमें निर्णाय लेते के सही पर रही या गलत लेकिन पाठक पर वहां पर पतिबंद लगा दिया गया आगे बढ़ते हैं घुदलिलमुत्तकी ये हिदायत है मुत्तकियों के लिए मुत्तकी के माने उता परहेजगार यानि अल्ला बिल्ला करने वाला अल्ला के रास्ते पे चलने वाले तो जो अल्ला के रास्ते पे चलने वाले हैं अगर आप लोगों से पूछूंगा कि मेरी घरी में इस समय एक बजने के लिए चार मिनट बाकी है दिन का समय है दोफैर का समय है अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि ये दोफैर का समय रात के एक बजने में चार मिनट बाकी रहने में परिवतन हो सकता है यानि देनम देर ये दिन वाला समय रात वाला समय में परिवतन हो सकता है जिसको हम नहीं देखत हैं जिसको देखा जाना संभव नहीं है उसी पर ही पिश्वास करना अजिर यूमिर बिलगईब अदिर्श के वपर इंगा ले आना जिसको बिना देखे जान लेफ लेना लेना तसलीम करना खुबूल करना सुकार करना और मुलानमे हमारे अजीद ने पहले ही कहा है आत्म समर्पन बिना जाने बिना समझे बिना जाच किए बिना तहकीकात किए इसलिए कौरान में अल्ला के ठूंकर फर्माया है खुलू माज़ा आप हे रसूल में ने इन्दि लह ठीश में आया है रसूल ने जू बखला थे बिना च्छानमिन किए हुए बिना छूच रखिये भी उसको तस्रीम करने ना माल लेना पूबूल कर लेना जहां पर हमारे मित्र की वेद की बात है तो वेद में यह मानने ता नहीं है वहाँ पर मनु ने लिखा है यस्तर के जो सुम्धंत सधर में वेद इने तारा कि हर बात कुतर के कसोटी पर कसी है अगर जवाब दे तो मान लेना जवाब ना दे तो मानने के लिए कोई गुंजाइश नहीं है हमारे हाँ पर कारण के बगार क्रिया नहीं होता लेकिन कुरान में कारण देखना संबा भी नहीं है ये हिदायत है मुत्तकियों के लिए परेजगारों के लिए अध्रिश पर इमाने वालों के लिए आगे लिखा है और इमान ले इस किताब पर और इस से पहले जो किताब नाजिल की गई उन किताबों पर यहाँ आगर हम बैत को छोड़ भी देते हैं तो कुरान वालों की मानता है के कुरान से पहले तiğरैत जबूर और इंजील ये तीनों किताब दाउद मुसा और इसा पर आलाह नाजिल किया अल्ला ने अगर तीन किताब पुरान से पहले नादिल की जैसा अभी अभी देखा होगा मैंने कुछ तक लिखी है मैंने किताब लिखा है तो पहले प्रकाशन में पहला एडिशन्म उस किताब में हमें कृूप देखने में कुछ कमी रह गई थी मैंने दूसरे एडिशन में उसको ठीक किया और ठीक तब ही किया जाता है जब उसमें कुछ कमी रह जाए तो अल्ला ने पहले जो तवरायत है या जबूर है इंजील है उन किताबों में कौन सी बात की कमी रह गई थी जो कुरान में अल्ला ने पूरी की तो अल्ला का ग्यान पूरा होगा या दूरा होगा और इस प्रकार से ये साफ शब्दों में मैंने यह निवेदन किया और कहा कि कुरान में और वेद में ना कोई मेल है ना कोई मेल होना संबव है क्योंकि वेद आदी स्ष्टी से है वेद में विद्यान गुरुद बातों के लिए कोई गुंजाइश नहीं है वेद वर्ग विशेश के लिए नहीं है यथे वाम वाचम कल्यान इमाबादानी जनब्या वब पुरान इमान लाने वालों के लिए या युहल्दिन आमनू एए एमान लाने वालो बेएमान वालो के लिए नहीं आई एमान क्या है तो एमान मुफसर और एमान मुझमिल को देखेंगे मुस्त सहाब पता लग जाएगा आमन तु बिल्लाहि वमलाइकति ही वकुत्ब ही वरुसल ही वल्यौमिल आकित के आमन तु बिल्लाहि एमान लाता हूं मैं अल्लाह पर एमान के माने होता विस्वास विस्वास करता हूं आल्लाह को और गहर मुस्लिम भी अल्लाह पर विस्वास करते हैं लेकिन गहर मुस्लिमों के लिए वहां पर इसलाम में कोई भी गुनजाश नहीं है चाहे जतना ये सदाचारी कि नहो इसलाम में उसको इमानदार नहीं माना गया इमानदार के बल वही है आमन को बिल्ला इमान लाता हूं मैं अल्ला पर अल्ला को मैं विस्वास करता हूं वा मलाई कहती है मलाई का कि मैं फरिष्टा सरिष्टों को मैं मानता हूँ वा खुत भी और उनकी किताबों को मैं मानता हूँ वहाँ पर और किताबों के लिए कोई गुन्जाइश नहीं है केवल तोराय, तस्दबूर, इंजील और पुरान वा रुसुल ही और उनके रसुलों पर मैं ये माल लाता हूँ रसुलों के बज़ चार है, पैगंबर तो असंक है एक लाग चौबी सदर या तो दो लाग चौबी सदर पर उस चक्कर भी मैं पढ़ना नहीं चाहता क्योंके वो गिंती भी नहीं जानते हैं पर यहाँ पर रसुल के बज़ चार है मानता हूँ कि अच्छे बुरे का पिसमत को अल्ल्ह ने बनाया मौत के बाद वाली जंदगी में जन्नमे जाना है इन्हीं बातों को जो भी ना च्छान बेन कि मान लेते हैं तसलिम करते हैं, कुबूल करते हैं, स्कार करते हैं वो कह humans अप्रते के चन्थादा तो जिलमन्तशाओ वातो बुमन्तशाओ वियादिकालखे की ऐन को अला कुल शेल ख़दीर। यानि आता जिसको चाहते है और नहीं चाएते है बियुत विजिए और तो वह दो हम विज़त होना पड़एगा। लिकिन आप। जी तो इसलिए वेद यथे मंवाचं कल्यानी माबादानी जनिप्या ये कल्यानी वानी मानव मात्र के कल्यान के लिए है वेद में केबल आरिये समाजियों की चर्चा नहीं है वेद में सनातनियों की बात नहीं है वेद में भरतीता की बात नहीं है बारत बासियों के लिए चरचानी है मानव मात्र के लिए लेकिन पुरान मुखातिव है या एयूहल्लाज आमनू बारत वाने वालो इसलिए पुरान में लिए लिए कि एक ही दीन है जिसका नाम इस्लाम है लिसंदे हूसमे सक और शुआ की गुञाश नहीं और विषेष की चर्चा है, जाती विशेष की चर्चा है, संपर दाइव इशेष की बाती है पर वेड में इन सब बातों की ने गुझजश को है ही नहीं है, हम दोनों को एक कह दें, यह मेरे गले की नीचे नहीं उतर रही है, इसलिए मैं इसका इस्पष्टी करनच चाहऊँ मेरा समय अभी भी बाकी है लेकिन मैं यहीं तक ही रोक रहा हूँ कि अधर के मैं इसलाम के विशे में परीचे वेदू के इसलाम क्या है सीधे जो हमारा यहां पर विशे है उस पर आने से पहले और मानिय पंडी जी ही निकाना था दूसरे किसी और नहीं इसलिए मैंने परीचे दिया था और वो विशे से थोड़े से हटने जैसी बात थी लेकिन चुक्के मुझसे यह बात करीगी थी इसलिए मैंने दिया था वरना मैं नहीं देता वालून तो हो जाए अब मेरे पास बहुत से जो प्रशन आये हैं और यह प्रशन करीब करीब 22-23 प्रशन है जो मैंने यहां नोट किये होता यह है कि अगर प्रशन छोटा सा होता है उत्तर बहुत लंबा होता है अगर मान लिजे यह सिर्व उसके लिए मैं आपति नहीं कर रहा है समझाने के लिए कह रहा हूं कि मैं अगर आरे समाज के उपर कुछ आपतिया करूँ और मैंने मान लिजे कि जैसे ये आपति की कि आरे समाज ने नियोग की प्रथा को कहा कि ये वेश सम्मत है और ये गलत है और ये अच्छी नहीं है मान लिजे मैंने कहा इसी बात आपको समझाने में उसको आदा गंटा लग जाएगा मैं तो एक वाक्य बोलूँगा खाली कि आई जहां बन मैं ये समझता कि शायद के पंडी जी ने कुरान को समझा है शायद हर वाक्य में घलत सही थी और हर वाक्य का अर्थ जो कुरान से संब्दित था वो उसके अंदर कुछ न कुछ संशोधन की अबश्चता थी हर वाक्य में तो एक ये तो इसमें से जिन कि आने में आदा आदा घंटा लेगे गए जो एक एक प्रश्म था यहां पर ये तो मैंने पहली बात कही है और दो चूंके बात को मुंसे कहा गया कि मैं इसको उत्तर दूँ और दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि इनने से एक बात भी विशे पर नहीं थी इसलिए क हमारा विशे ये बगार शुरू में तो मैंने कह दी थी ये बात विशे से हटकर मुझे क्या पीछ में लग ले अपने समय पर शुरू में तो मैंने मैंने खुझ माना मैंने विशे से हटकर कुछ बात है आप से कहीं थी जो मैंने पहली बार कहीं थी कि इसलाम क्या है उसका करिए परिचर उसके लिए मुझसे कहा गया था और मानिय पंडी जी नहीं इक गा था इसलिए मैंने ले टींद आगे नहीं ही विशह से अपना चाहूंगा और जिस बिश्यपविश्य और किसी बात से नहीं भागा ऩहा अगर मैं इसका इन्वे से हरे का जवाब मेरे दिल चाहरे में दूँ अगर इसमें से कोई मुझे दिया जागे इसकल तो आप दीजे और मुझे अगर विशे से हटकर भी अगर अध्यक्ष महुदे कहेंगे तो मैं दूँगा अगर तो मैं विशेरी पर रहूँगा मैं उसे अलग्भी जवाब दूँगा और पंडी जी महुदे ने पुरान की आयत का वो भाग पढ़ने के बाद ये बात कहीं वो बिन दे खे ही कि अनुवार तो ये बताया कि भी दे खे ही मान लाते हैं और ये अनुवार कि इसे और दो कर रहे खेमा धिर के सवाइ़ में यमान gefragt राभ आद नहीं ही 2500 का मलत लोग अकल नितसनी देखते, लोग घूम फिरकर चीदों पर विचार नहीं करते, गौर नहीं करते, और मैं एक आयत, सिर्फ जो विशेश रूप में, एक ऐसे आयत के जो खासतोर से कहरी, इस तिर भी एक जगा कर मैं अनुवाद किये दे रहा हूं, वरना तो बहुत हैं, किती जगा, बिना देखे, कहा गया, और बिना समझे की ब्याख्या कर दी, कोरां समझने की बात करता है, समझ कर, इसके अनदर कुरांशरीफ के अंदर आयत है, और आयत ज passadoसे लुख्मान के अंदर है, आयत सूरत नंबर 31 और उसके आखिर उसके आखिर के हिस्से के अंदर उसके सूरत के आखिर के हिस्से के अंदर इबाद रह्मान कहकर एक बात शुरू की गई है कि वो जो बहुत रहम करने वाला है उसके बंदो तुम्हारे अंदर यह गुण होने चाहिए यह अच्छी बात बहु यम्चून अलार से होनो वल्लदीन अजार वक्किरू भी आयात रभिहम लम यखिरू अलाइहा सुमों वहम्याना और वो लोग रहमान के ये विशेष्टा होनी चाहिए उनकी कि जब उनको उनके रभ की उनके प्रभू की जब आयतें उनको बताई जाएं याद दिलाएं जाएं लम यखिरू मैं वेक एक शब्का अलग अलग अनुवाद करना हो इसलिए के बाद जगा लोग अनुवाद गलत समझते हो गलत बाद जगा लिख भी दिये गया है वेक शब्का अरभी में अलग है लम के मतलम है नहीं यख हुरो उन्मॉक्ठइन мधू टेक देते हैं DR以ए उन्धेतें यानि को डिए कि क्यानते हैं उन्तह इंख वाद किढ़ें मनने के दो भाद धरWeb हैं में उन्हें ही वैंडती ही किज़ों को प्रमाण के मानते हैं देखके मानते हैं और नहीं चाहता हूं कि चाहे यह उत्तर स्विकार हो और चाहे नहों हम विशे पर लोटा है चुके आपने आदेश दिया था इसलिए वरना यह कि आप जिसको कहेंगे मैं उस विशे बात शुरू करतूंगा मना नहीं ही मेरी तरफ आप आदेश देंगे तो शुरू कि अगर हम एक एक विशे को प्रखे लिए तो मैं समस्ताओं के पन्रजी ने जो बाते कहीं है कि अल्ला के रास्ते चलने वालों कोई हिदाए पे देता है गहर रास्ते वालों को नहीं यह क्यों है मेरे मूत्र ने अपने पहले वक्तव में परमात्मा के ज्ञान के संजर में उन्होंने प्रकाई डाला और ज्ञान उन्होंने दोनों को से लिए वेद को और खुरान को इस लिए मैं उसी का यस्पश्टी करन चाहा कि वेद और पुरान इश्पुर ये ग्यान दोनों का होना क्यों और कैसे संभग है इसलिए मेरा प्रश्ण यह था कि परमात्मा का ग्यान अगर कुन है तो फिर बाद में उसको देने की कोई भी आवश्यक्ता नहीं तो उसमें मैं फिर वेद को अलग किया कि वेद को अभी छोड़ भी देते हैं तभी तोरायत जबूर इंजील उन तीनों किताबों के लिए भी मैंने कहा है कि पहले किताब में कौन सी बात की कमी रह गई थे जो बात में पूरी की गई तो दूसरी में कौन सा बात को कहना अल्ला भूल गए थे जो तीसरा में पूरा किया तीसरा में क्या कहना छोड़ गया था जो चोटा में पूरी की तो बल्ला का ग्यान पूर्ण है या पूर्ण पर इन्होंने वेद और पुरान को एक ग्यान परमात्मा का होने के लिए ही ये प्रशन मेरे तरफ से आया है मैं उसी कही इस पश्टी करण चाहा था लेकिन उसके इस पश्टी करण तो आया ही नहीं मजहभी किताब जिपने भी है विश्यो के आनन में कोई भी मजहभी किताब शांती नहीं पहलाता शांती नहीं चाहता अफी तो मजभव बैट्टी विशेश के दुवारा बनाया होता है और पुरान के 6666 आयतों में से एक हजार से भी जादा आयते हैं जहां पर गैर मुस्लिमों को मारो काटो लूडो पीटो की बाते पुरान में अल्ला ने जिकिश फरमाया है उधारन के तोर पर या आयुहन नभी वहर्जिल मौमिन अलौकितारीयकु मिनकुम सुरा अन्फाल आयत नबर 65 फैजन सलका शुरूल हुरूम फक्तृूल मुश्रकिन हैस वजगतुमूं वखुदूहुं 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 जो पख़तको वखुदूहुं मैंगए कि तो «वखुदूहु वखुदूहुं» ओंशुमूल सुभूलह्म इन्ल्ल्लाफं गफूरु रहीमॉ सुरा तौदा आयात नबर 5 यहां पर अल्ला 냄새 साफ शब्दों में जिक्र फर्माया है कि जब निशित महिना यानि पांच निशित महिना है जिसमें लडाई करने की बात नहीं है अभी पीछले दिन भी जब ओसामा बिल लादेन की बारी चल लही थी तो उस समय पाकिस्तान वारों ने भी कहा था कि रमदान का महिना खतम हो जाए तब लड़ेंगे तो यहां पर उसी बात का ही जिक्र किया गया है सुरा तौबा के अंदर में के और निशित मैना खतम होने पर पाफिरों को जहां पाऊ वही कतल करो उन्हें बंदी बना लो और रोक दो उनका रास्ता जगा जगा पर ताक पर रहो उनको यातना दे दे करके मारो जब तक वो बनने का ना बन जाए और पर शचचाताब न करे और अगर वो टौबा कर ले नमास पड़े जगात दे फिर उसे अल्ला के रास्ते में छोड़ो और अल्ला रहम करने वाला महर्बार अब अल्ला रहम किस पर किया एक आगमी को कटल करवा करते हैं अल्लाह रहम कटल करवा करके ही करते हैं बिना कटल किए अल्लाह का रहम नहीं है सुरह तौबा भी आया है आयत नमर 14 में सुर्थ तौबा आयत नमर 14 सुरह टोबा आयत 5. सुरह तौबा आयात 39 सुरह तौबा आयात 39 इस पर महता है मुहमाद को पाए बिना कोई लाह को नहींपा सकता ईसा मसी पाए बिना कोई गोर्ड को नहीं पा सकता लेकिन हमारी हो वेड की मानता है परमात्मा को पाने के लिए दैयनम का पाना ज़रूरी नहीं है अगनी वायू आदित और अंगिरा कपील कनाद पतंजल गोतम जमनी प्यास आदी रिशी का पाना जरूर नहीं है परमात्मा को पाने के लिए परमात्मा का पता ढूड़ा जाए और उसी रास्ते पे चलते चले तो परमात्मा का पाना संबग है लेकिन मजभी किताब में इन सब बातों के लिए गुंजाईश नहीं है इसलिए मजभी किताब दुनिया में शांती फैलाने के वजाए अशांती इसलिए है कि मजभ तो बैक्ति विशेश दुआरा चलाया हुआ है और धर्म इश्वर्पदत होता है जैसा सूरज प्रताश देने में किसी के साथ भेदराम नहीं करता लेकिन मजभी किताब में समग्र मानों मात्र के लिए नहीं है वो पर्टिकुलर एक जाती विशेश के लिए एक वर्ग विशेश के लिए संपरदाय विशेश के लिए और वो किबल इसलाम की सिमीद नहीं है अपी तो पिशो के आगन में आज जितने भी मजभव हैं जितने भी संप्रदाए हैं वो पट्टि पुलरे जाती विशेश के तरह भी मुखातिव है वो समग्र मानों मात्र के कल्यान के लिए जो मैं पहली बता चुका हूँ या थे मां वाचम कल्यानी माबादानी जर्व जो बेद में आया है कि मानों मात्र के कल्यान के लिए ये खुबी किसी मजभवी गिरंद में पाया जाना संबाव नहीं है प्रस्ताओं कि पंड़ जी का इस रूप में प्रमात्मा ने बेद बनाए तो पाद में कुरान बनाई आपका वर्जन जो तो प्रणाजी का ये कहना इस मुद में आप इसका उतर दें कि जो पुरान की कुछायते आपके सवक्ष रखी दें जिनमें काफिरों को कतल करने की बात लुखी है कि उसको किस दृष्टी से देखा उसका क्या और हभी बीजी महुद्य ने कहा कि मजभ जो है वो तो अशाम्दी पहलाते हैं मतब अर्भी भाशा का शब्त है और ये शब्त पुरान शरीप में एक जगह भी नहीं आया किसी एक जगह भी अर्भी किसी और भाशा का होता तो तो हम कह सकते थे कि इसलिए पुरान में नहीं तो मजभ यहां तो लोग बोलते हैं मजभ भावी पंड़ी पहुद्य ने भी उसे मजभ कहा कुरान में इसलाम को दीन कहा है और दीन परियावाची है धर्म का मजभ वाकई अशांती फैलाते हैं बिल्कुर ठीक फरमाया और म मजभ के हम भी विरूदी के मजभ अशांती फैलाते हैं दीन अशांती नहीं फैला सकता है यह तो मैंने मजभ और दीन के विशे में एक बात के अब यह बात आई बीच में के कुरान की जो 6000 से ज्यादा आयते हैं उसकी संख्या कुछ लोगों ने उसे 6666 लिगा है तो करने की बात करती हैं मैं यह कहना चाहता हूं पहली बात के 66 से जादा आप नहीं ढूंड के दे पाएंगे जो यू संबंदी है एक थोड़ा सा कहने में बात बढ़ भी जाती है ना मैं तिर्व उसे रोक रहा हूं बागी कोई नहीं बद्वेद नहीं कर रहा हूं आगे काफिरों को कुरान तो जहां पाव कतल करने की बात करता है उसमें से मैंने नोट की एक दो तीन चार पाँच जगा आपने उसका प्रसंग जो है उधरन भी दिया और उसको अजिक्ष महुद्य ने रोका कि हां और भी बहुत सी होंगी अब इतना रोक कर उसके हम बात करें तो ये आयते जो हैं पहली बात इसमें ये समझना जरूरी है और मैं समझाना चाहूंगा काफिर किसे कहते हैं फिर लोग तो यही समझते हैं और इसी तरह से ये ब्रहम जो है वो फैलता है काफिर जो है वो काफिर कहते हैं उसे जो मुसल्मान नहीं हो से काफिर कहते हैं मैं कोई मसलिम पैदा नहीं होता कोई मुसलिम नहीं होताहाओ कोई आपसमर्पश कोछ करने वाला नहीं होता और वह जहाएं किसस्तिUCK के अंदर जर्णल अगर उसने समर्पड़ किया है तो वो मुसलिव है वरना नहीं है। काफिर शब्द के तीन अर्थे थी। पहला अर्थे, dictionary meaning अर्भी भाशा के अंदर। पहला अर्थे न मानने वाला, इंकार करने वाला। दूसरा अर्थे काफिर शब्द का छुपाने वाला। तीसरा अर्थे काफिर शब्द का अकिर्टेग्य, ना शुक्री करने वाला, ungrateful। मैं इन तीनों शब्दों को बहुत सम्चिक में अलग-अलग में कहूंगा। न मानने वाला। न मानने वाला तो किसी को तब कहा जाएगा। किसी को अधिकार नहीं है कि किसी को काफिर कह दे। न मानने वाला तो किसी को तब कहा जाएगा। जब उससे कुछ कहा जाए करने को फिर वो कह मैं नहीं मानता। तो कहा जाएगा नहीं माना। मैं भाई करें मैं दूंके हैं कि में मैं दू से विंति करूं कि मेरी घर्णाी काठी आप के आपसके याक मिफनार दीजे यह दिर गहले May मैंने इनसे कही नहीं एक बार भी नहीं कही और मैं आशूर बचातरों कि मेरी बात नहीं मान रही और मैंने कहा है नहीं था इंसे मुझे अधिकार नहीं कहने कही तो काफिर का पहला अधिकार है नहीं मानने वाला नहीं मानने ये अधिकार काफिर कहना किती को तब बनता है ज तुद्रा आर्ट यह उसका उख्रहाने वाला चिपाना जिन्होंने छुपाया मैं कुरान की बात कर रहो हूँ और मैंने यह जब कर रहो हूं अभी दावाइ यह चुपा लुद नहीं किया और लोगों को जाकर नहीं बताया तो छिपाने के मुजरिम बने वो तो काफिर तो कि इसर्द में वह वह ए है जो फ Rain викर के उनके ओवर जाया के लोट कर तीसरा हूप है आखिरत कर नशुक्र करने वालाकरत करने वाला और अंक्रेट कि शुक्रिया करतें किसी भी चीज का धन्यवाद अर्फित करतें किसी वर्दान का किसी नेमत का अगर मुसल्मान ये समझते हैं कि इस्लाम उनके वरदान है मैं फirstरी दावे की बात कर रहे कि हां शांती ही की वाद करता हैं. मुसल्मान नाम रखने वाले शांती पहलाते हैं जगह जगह. तो नाशुक्री तो उन्हों है की. गाफिर तो वो हुए, जो न शुक्री तो वो गरेगा जिसकी पास नेमत होगी. कि अगर वह कहा रहे। तो फिर वो इस अहर्थ के अंदर वह काफिर हुए घुस похी चवए। कि जब काफिर कहने का अधिकार सब मिलता है। आप सिरसे मैं उसकी बास मैं कर रहा हूं। कि नहीं मान रहें इसलाम को शन्ती को नहीं मान रहें। समझ में आ जाए, तो पहले तो समझा दिया जाए, कि हाँ है शामती की बात, और फिर कोई समझ में नहीं समझ में आ जाए, तो उसको अधिकारे के नहीं माने, और नहीं मानना चाहिए, और फिर समझ में आ जाने के बात, से तो जाने के बात, फिर नहीं माने, तो काफिर होग और इसमेसे रहर आयत को मैं सच कह रहरूँ आप से क्छिमार हरायत को अलग अलग समझाँगा लेकिन एक बीच में विशे ये बहा है ये बीच में बात की बहा हुआ थी और इस पर हमें सवब्बती महोदे ने भी उसको दो रहाया था कि अभी चाहे अभी हो चाहे जरह सा रुक कर मैं इसे भी बताओ कि एक ग्यान आ चुका तो क्या खुदा भूल गया, ये ग्यान बार-बार क्यों आ रहा है, वेद और कुरान को मिला क्यू रहे है, तो इसलिए जब मैंने, इसको भी मैंने सिभनी किया यहाँ पर, मैंने तु स और मैंने यह जो कहा गया है, चुँके हम इसी विशे पर हैं, बूसरे विशे पर नहीं है, आप मुझे किसी और विशे को कहेंगे, तो मैं उसी को भी दिखाऊँगा, चुँके इस पर इस विशे पर हैं, इसलिए वो आयते हैं, पुरान की, जो युद की बात करती हैं, जिस लेकिन कब करते हैं, किन परिसीतियों में हम समझते हैं, और हम उस पर आबती नहीं करते, इसलिए के हमें मालूम है किन परिसीतियों के अंदर हैं, अब ये ये भी मैं उसके दिखाना चाओंगा, उस प्रशन को सिद्ध करने के लिए जरा सा रुक कर, पहले, अभी फिर अगर एक ही विशे को सब जगा से उठातर साथ में रखकर जोड़ कर नहीं देखा जाए, कुछ जगा कुछ बाते संग्छेप में कह दी गई है, और कुछ जगा उसकी तफ़्ील है, बार-बार कुछ जगा उसकी व्याख्या है, उस वहां से उठाना पड़ेगा, यहां से छोड़ दिया जाए, और जहां संग्छेप में है उसे ले लिया जाए, तो जगा जगा पुरान यह आ गया, यह माना जा रहा है अपने आप में, इसको प्रेश करने वाले ने इस बात को समझा के लोगों ने पूरे को पढ़ा है, लोगों ने उस जो साथ में जो डिटेल ह इसके अंदर जो व्याख्या उसे भी पढ़ लिया है, आप कई संखेप में अगर कहते हैं कि तुम युदु करो, तो इसका यह आर्थ नहीं कि युदु का आदेश है, यह बता दियागा कि युदु का आदेश कब था है, तो पहले ही बताया जा चुका है, मैं यह बताना कि इसलाम खुबूल करवा देश जैसे भी आइस का अनुवाद आया, मैं उसे समझाओंगा, किसी को इसलाम सुईदार करवाने के लिए और मानवाने के लिए युदु किया जाए और शास उठाया जाए, कुरान उसकी इजादत नहीं देता, जिए जाएद नहीं है, इमान अपनी सेनाए भेजे और जीत लें कि हमारी इसलामी स्टेट बढ़ जाएगी और इसलामी कानून ज़्यादा को इसलाम इजादत नहीं देता इसके लिए शातर उठाने के, सिर्फ तीन परिस्तिती हैं, इसके पुरान बात कर रहा है, नमबर एक, वो है, पहली परिस्तिती वो सूरा नमबर 22 में है, सूर अलहज, उसका नाम है, हज, सूरा नमबर 22 में और आयत नमबर 40, वहाँ पर ये कहा, पुरान शरीफ में मैं सिर्फ अनुवास सुना रहा हूँ आपको और भी मैंने सुना रहा है, समय लगे लगेगा उसके अंदर, पुरान ने उसके अनदर कि आजु को तर्फ या जुने में अब थे अब उन लोगों को आप अ हमें पर तो वोक चुनक़ के लिए आदेश की है, आदेश की परिस्तिती गुरान ने जो बताई, वो सूरा नमबर 4 है, सूरे निसा, और आयत नमबर 75, सूरे निसा की आयत नमबर 75, उसके अंदर कहा, कि तुम्हें क्या हो गया है, मैं अभी दिल नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं खाली उसका अनुवास सुना रहा ह तुम्हें क्या हो गया है, तुम जाकर लड़ते नहीं, इश्वर के मार्ग में, उन लोगों से जाकर नहीं लड़ते, जिन्होंने कमदोर पाकर बहुत बड़े-बड़े वर्गों को जमीन में दबा रखा है, और उनको कुचल रहे हैं, उसमें मर्द भी हैं, उसमें जा रहा है, अतियाचार हो रहा है, कुरान कहता है, जाओ लड़ो, ये अल्ला के मार्ग में लड़ना होगा, जाकर दुम से अतियाचार से उनको बचाते क्यों नहीं, ये दूसरी परिस्थिती है, जिसमें कुरान शर्त रुठाने की बात करता है, एक तीसरी परिस्थिती ह वो सूरा नमबर 9 के अंदर है जिसके कुछ हायतें अभी पिद्वान महुदे ने अभी पढ़ी और उसका प्रसंग जो है वो मैं उसके अनुवाद के साथ में आपको बताऊंगा उसके जो सूरा नमबर 9 जो है ये तीसरी परिस्तिती है जो उसके अंदर बदाएगे है कि उस संधी को उनकी तरफ से तोड़ा जाए संधी को उन्होंने ब्रेक किया हो तोड़ा हो तो संधी तो अब उसके बाद पर इस बात की इसादत है कि यसी परिस्तिक्यों और फिर अपनी बात से किसी जगा नहीं हटना इन तीन परिस्थितियों के अलावा चौती कोई परिस्थिति नहीं जा पुरान शक्त्र उठाने की बात करें अब जितनी भी आयते पुरान शरीफ हैं और जितनी और आएंगी इन चार और छे के अलावा वो इनकी तीन परिस्थितियों से बाहर एक भी नहीं है चाहे वहाँ पर एक जगह बता दी गई तफ्स्तील इसकी अब चाहे उस जगह बारमार नहीं कहा जिया हो कि जब युद हो रहा है तब ये बताया जा रहा है कहा कि ए नभी इनको उभारो इनको समझाओ इनको उपसाओ तुम युद करने के उपर कि इनसे जो लोग काफिर हैं उसे लड़ो मैंने काफिर कर समझा चुका आपको कि जिनकी समझ में आ गया है समझाए जा चुका है और उसके बाद फिर वहाँ पर सुरह 9 के अंदर संधी उन लोगों ने तोड़ी कि कि इस लोगों ने अपनी संधी तोड़ी है तुमारी संधियां उन से तोड़ा तो इन लोगों को समझा और यह अला के राते में भागे ने फिर उनसे लड़े और लडाई की बात कही कि वहाँ पर उन लोगों से लड़ने की बात उन परिस्थिति में नीजी जहा यूद द जाने के बाद इसके हथ्या करतूं या इसे मारूं या कम से कम तकलीफ पहुंचाओं इसके लिए भी जो गाइडिंग प्रिंसिपल है जो मूल सिधान्द मौलिक सिधान्द कुरान देता है उन लोगों के लिए जो इस परिस्थितियों से अलग वो जो गैर मुस्लिम है उनके सूरत नंबर 6 और उसके अंदर आयत नंबर 8 और 9 इसका मैं अनुवाद सुना देता हूं ये गाइडिंग प्रिंसिपल है जिस ये वो सिधान्द है जिसके अंदर का वो सारे लोग जो गैर मुस्लिम है जो युद्धा वास्ता है जैसे जिन से मिलने जुलने का हमारा रोस क संबन दे कुरान ये नहीं कह sû तो गुरान ये नहीं कह रोंग रहे जो लुग जो लोग कुलान को नहीं कहने को तो बहु कॉर है वो भी कह 사진 व उन्हें जाके मारों उसामा अब लाव लदिन दारीं थारु था chi कुंच दोंबंगियों के अंदर अब जे नहीं पठाए तो आ नहीं पहले पड़ दी। नहीं में कहा नमी में, कि अल्ला तो तुम्हें उन लोगों से, से मना मना कर रहा है, कि तुम उनसे दोस्ती करो, और उनके साथ इच्छे संबंद रखो, उनसे रोक रहा है, कि जिनों ने तुम्हें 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 तुम्हे तूम आईतिग और भी बाते गहीं, जो छोड़ दी जाती है हैं, यहां भी छोड़ती गहीं, आज भी छोड़ती गहीं, इस अनुवात के अंदर, मैं उनने बूरा करूँगा, जूसी के साथ में मौजूद हैं, जूथ हो, लेकिन अगर उसकी बात आये, दोसरों की तरफ से, शेटनों की तरफ से कि अब रोग दिया जाए मान लेना चाहे वो हार रहे हो तब भी मान लेना वर जगह पर शामती की बात करता है मैं उसकी तश्री ठेर रखूंगा है यहने सिर्फ अभी तीन वो रखें, सिर्फ तीन सिद्धांद रखें, इन तीन परिसीतियों के अलावा कुरान युद्ध की बात नहीं करता, अब अगर चाहे किसी आयत में, अनुवाद में नहीं नहीं यह बात, और खाली यह हो, कहे नभी इनसे कहो के लड़ते क्यों नहीं यह बात समझनी पड़ेगी, वरना आप पुरान को नहीं जानते हो, पुरान को समझते हैं और सिर्फ गलब से अभी, और अगर कोई समझाए तो समझना चाहते हैं अगर यह कुरान को जानने वाला आपको हरे कि यह बताएगा, कि इन पर ही सितियों के अंदर कहा जा रहा है अगर किती जगा आप तफसील नहीं आई, एन अभी इन से कोगे लड़े, तो यह मतलब नहीं कि जहां पर वो लोग गैर मुस्लीमें तो जाओ, उन से लड़ना शुरू कर दो, मतलब यह कि अगर युद्ध का छेत रहे, तो लोगों को समझाओ कि इस मौकी को बागना ठीक नहीं है, जैसे शिर्टिशन ने किया था अरजुन के साथ में, और जैसे बेद कहते हैं, जिसके मैं बात को धरन कूँगा, यह मैंने अभी कुछ बाते रखी, इन आयतों का जवाब नहीं ता कि मुझे परिस्तितियां बतानी थी, यह दुखी के चीसे में कुरान शर्तर उ बताया, तो पुरान में, पुरान तो कलाम अल्ला है, अल्लह का ही कलाम है, पुरान को हम तो जुटलाते हैं यह हम नहीं मानते हैं, वो अलग बात है, लेकिन पुरान के मानने वाले कभी पुरान को जुटला नहीं सकते हैं, पुरान में सुरा बकर आयत नमर 98 में अल्लह ने कि जो अल्ला को नहीं मानता उसके रसूल को नहीं मानता जिब्राइल और मिकाईल नामी फरिष्टा को नहीं मानता वो सब के सब काफिर है यहां पर जो गैर मुस्लिम बैटे हैं भाई मैं आप लोगों से निवेदन कर रहा हो आप लोग जिब्राइल और मिकाईल नामी कि आप लोग जिब्राइल और मिकाईल नामी फरिशता को मानते हैं क्या मानने वाले मुसल्मान ना मानने वाले क्या है बाहिने कह रहा हूँ पुरान कह रहा है पुरान में साफ शवदे में बाहिन अल्लाग वामनाकाना अदुबलिल्लाई وَمَلَائِكَتْهِ وَرُسُلْهِ وَجِبْرِيلَ وَمِيْكَ عَلَى فَإِنَّ اللَّهَ دُبُلِّ الْكَافِرِ وَالجَارِزِ الْقُرْبَى وَالجَارِلْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالجَمْبِ وَبْنِ السَّبِيلِ वہاں پر پڑوسی کو تین حصوں میں بانٹا ہے اللہ نے کہا وَالجَارِزِ الْقُرْبَى کہ ایک پڑوسی وہ ہے جس کے ساتھ قرامات ہے ان کا رکھتا ہے کہ ایک پڑوسی وہ ہے جس کے ساتھ خون کا رشتہ نہیں ہے ایک پڑوسی وہ ہے جو اس پول میں کالج میں پڑھنے والا ساتھی ٹرین میں بس میں سفر کرنے والا ساتھی کام کاج کرنے والا سافی وہاں مسلم اور غیر مسلم میں کوئی تخصیص نہیں ہے ایک دوسرے کے پرتی ہمدرد بننا چاہیے دوسری آیت میں اللہ نے پھر ذکر فرمایا اگر یہ ایک جگہ کہا تو چار جگہ کہا لا يتخذ المومنون القافرین اولیاء من دون المومنین وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ بِنَ اللَّهِ فِي شَيْكِرٍ لَنْ تَتَّقُوا مِنْ مُتُقَا وَيُحَذِّرُكُمَ اللَّهُ نَفْتَوهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ مسلمان مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بناو کافر کا پریوازہ میں بہلی بتا چکا ہو اگر ایک جگہ تقسیص نہیں ہے کہا کہ مسلم ہو غیر مسلم ہو ایک دوسرے کے پر تھی حمدل بننا چاہیے پر چار جگہ ان باتوں کو کہا ہے کہ مسلمان مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بناو دل سے اور زبان سے اگر تم دوستی رکھتے ان کافروں سے میں اللہ تعالیٰ تم سے دوستی نہیں رکھتا تو یہ پرش پر دونوں آیت بیرودی ہے یا ایک ہے بندوزرہ آپ ان لوگی نہیں نہیں لے قرآن میں اسی پرکار پرش پر بیرودی باتیں ہیں قرآن میں پرش پر بیرودی باتیں ہیں اسی لیے اس کے نرنے تک پہنچنے کے لیے لمبا سمجھ چاہیے قرآن کو جاننا قرآن کو سمجھنا قرآن کو پڑھنا قرآن کے متعلق جانکاری رکھنا بہت ضروری ہے پر دوربھاگ ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم نے کیول ایک پکس کو جاننے کا پریاست کیا ہے ہم اگر دونوں پکس کو جانیں گے پومپرےٹیو سٹیڑی کیے بھی نہ اس کا سمدھان نکالنا سمبب نہیں ہے اس لیے زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کومپرےٹیو سٹیڑی کو نہیں جانتے جب دونوں پر شو دیکھیں میں قرآن ہی لیے بیٹھا ہوں اور یہاں بید بھی میرے پاس سارا ہے جہاں آپ کہیں گے قرآن سے میں وہی سہی پرمان دے دوں گا اور جہاں بید سے کہیں گے میں بید سے وہی پرمان دے دوں گا اس لیے میں نے نیویدن کیا جو پرش پر بیرودی باتیں ہیں تو قرآن میں پرش پر بیرودی باتوں کا ہونا سمبب ہے لیکن بید میں پرش پر بیرودی باتیں ہونا سمبب نہیں ہے جو ذکر آتا ہے جہاں جہاں یہ ذکر ہے آپ نے بہت اچھے ڈنگ سے ورنن کیا کہ کافر کو مارو جبکہ مسلمان ہی کافر لیکن جہاں جہاں یہ دس پرمان دینے کیا وہ شکتہ نہیں سمجھتا 66 یا 1000 یہ ایک پرمان ہے آپ پہ ایک پرمان دیتے ہیں آپ اس کو ڈنگ سے نستاریت کر دیتے ہیں یا کھنڈن کر دیتے ہیں تو وہ سمجھا جائے گا کہ یہ بات کمات ہوگا میرا نمیدن یہ ہے جو سورا بکر 98 میں کافر کی پریبھاشا کی ہے آپ نے بھی کی ہے تو آپ کی پریبھاشا اور قرآن کی پریبھاشا میں مان کر کے کیونکہ اہم طور سے سامان نمیدن یہ سمجھتا ہے کہ قرآن شریف ایسا کہتا آپ ایسا مانتے ہیں یا جو بھی یکتی ایسا مانتے ہو تو اچھی بات ہے لیکن اگر ظاہرہ طور پر جو دکھائی دیتی ہے میرے کو بار بار کوئی کچھ کہے تو کجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے اندر کوئی دوش نا ہو ایسا تو میرا نمیدن یہ ہے کہ ہمارا وشہ بہت اچھا ہے اور اس سب سے اترکت میں تو یہ سمجھتا ہوں آج کم سے کم ہم دونوں بھائی بیٹھ کر کے ایک وشہ پر چرچہ کرنے کے لئے یہاں اتتت ہوئے ہیں اور ایک اچھا محول بنانے کا پریاس بھی کر رہا تو دونوں سے نیویدن کروں گا کی سامان روپ سے کی اچھا پریاس ہے وشہ میں وشہ آئیں گے بہت آئیں گے تو ہم ان کو اُلجھیں گے ایسا نہیں ہے یہ سیکھڑوں ورشوں کی ہزاروں ورشوں کی کبھائیت رہی ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ اس کو دو منٹ میں یا دو گھنٹے میں یا دو دن میں پورا کیا جا سکتا ہے لیکن نیویدن میرا یہ ہے کہ ہم اس کو وشہ پر کیول اتنا کندرت رکھیں گے کہ جو پنج جی صاحب نے کہا ہے کہ کافر کی یہ پریبہاشہ ہے اس کے حساب سے ہم اس کو سمتولت رکھیں نے اس کو اور پوری تفصیل ایک جگہ بتائی اور دست جگہ اور بھی تفصیلیں بتائی کافر کہتے ہیں نہیں ماننے والے کو تو میں نے تو صرف یہ کہا کہ اپنی آنکھیں نہیں بند کر لیں وہ جو تھا کہ بینا بدھی کے مان لو بینا بدھی کے نہیں اس پر بھی بدھی لگاؤ میں نے تو یہ کہا تھا کہ بدھی کا پریوبی سب لوگ کریں ساتھ میں یہ بینا بدھی کی بات قرآن نہیں کرتا جب یہ کہا کافرکار تھے انکار کرنے والا اور نہیں ماننے والا دنیا کی کوئی بھی شب کو شدوی کی دیکھ لیے قرآن نے کہا کہ جو ان فریشتوں کو نہیں مان رہے وہ لوگ کافر ہیں تو نہیں مان رہے کہ یہ ہی عرث ہے اب یہ بات بالکل نہیں کہ قرآن کی بات نہیں ماننے کار کیے ہے کہ جب ان کو پرمار دے دیے جائیں جب انہیں سمجھا دیا جائے اور اس کے بعد پھر وہ اڑے رہے کہ ہم تو نہیں مانیں گے اور وہ پرمار سدھ بھی ہو اور سمجھ میں آتے ہو اور پھر تب کافر کہنے کا عذikار بنتا ہے ورنہ جب تک جب سمجھایا کسی کو نہیں کیا تو کوئی کافر کہتے ہو جائے کہ نہیں مان رہا میں نے جو صرف اتنی بات سرداندیک روپ میں کہی اور قرآن میں جو بات کہی وہ بھی وہ بھی ٹھیک ہے کہ جو فریشتوں کو نہیں مانتے وہ کافر ہیں جو اللہ کو نہیں مانتے وہ کافر ہیں تو جو اللہ کے رسولوں کو نہیں مانتے وہ کافر ہیں نہیں مانتے کا مطلب یہ کہ جب اس بات کو صدر کر دیا جائے سمجھا دیا جائے اب یہ اس کی ویعکتہ ہے جو میں نے کہی تھی کہ جب اسے بتا دیا جائے اور جب صدر کر دیا جائے اور اس کے بعد بھی مان جانے اس سمجھ جانے کے بعد بھی کوئی نہیں مانے سب کافر کہنے کا عذikار ہوتا ہے ورنہ نہیں ہوتا کافر کہنے کا عذikار کہ نہیں مان رہا بتایا گیا نہیں नहीं बानने का अर्थ नहीं बनता। अब इस बात से अलग फिर इसे बाद में अगली में बात रख रहा हूं। कि दो जो मैंने पिछली बार कहीं पहली बार करें। कि कुछ वेद से प्रमाथ देना चाहता हूं। इसलिए कि यह Quran के अनुसार, आधि-गरंथ भी जो है वो यह जो वेद हैं यह पहले गरंथ हैं सारी मानता के अब बहुत से लोग यहां ऍियं को नहीं मानते हैं लेकिन Quran पहले गरंथ को मानता है पहुत सी जो इतला की तरफ से केताब मोनता है तो जिसे मैं भी उसके अंदर रास्ता रखता हूँ, मैं भी उसे मानता हूँ कुरान के बारे में जब ये बात कही गई, ये दो अनके लग जाती है आखों के उपर इसको अभी तो मैंने समझाया उसे, मैं समझना हूँ कि शायर समझना नहीं चाहा ठीक से ये मेरे समझना में, समझाने में कमी रह गई होगी, कि कुरान तीन परिसित्यों में युद्ध की बात करता है, उन तीन परिसित्यों में अगर हूँ, तो फिर ये सारी हवाद, जो आप आयते हैं, उनका आप अनुवात करते चले जाएए, उन तीन परिसित्यों में जब यू के साथ मैं बता चुका है चाहें तो उसका अनुवाद यहां पर पढ़कर सुना दे मैं पढ़कर सुना चुका है उन में से दो जगों के अब मैं यहां से वेट से कुछ हुदारन जो हैं मैं देना चाहता हूँ इसलिए के वेट भी आदिकरंद हैं और शांती की बात जब हो रही है तो कुछ हवाले जहें वो कुछ उदारन आप इसे नोट कर लें और यहां पर वेट रखे हैं और निकालने के बाद आप उसे देख सकते हैं और समझा सकते हैं कि इसके अंदर अधर्वेट के अंदर अधर्वेट का कांड 12 सूक्सरंबर 52 उसके अंदर 61, 62, 65 से लेके 60 मंदर जहां कहा गया कि तू चीर डाल तू मार डाल तू तू नसल दे तू हट्डियों को पीज दे तू चिथड़े उड़ा दे ऐसा मार देने की बात तो कुरान न कि इसे शच्ब पुरान ने प्रियोग नहीं कियें किसी जगावाब। इसे नहीं कह रहा है इसे भी, मैं साथ में यह कह रहा हूँ, अलग-अलग समय की बात थी किसी समय में किसी भाशा के अंदर और शैली बदलती थी लेकिन शैली यहाँ पर यहे है, जो अब बंद में प तो ये जो मैंने दिये इसका मैं चाहूंगा कि अनुवाद यहां पर मैं पढ़के मैं बढ़ा दूँगा उसी में से देखकर और नहीं दरुवत है पंडिजी भी पढ़के बढ़ा सकते हैं मैं दूसरे और बहुत से कुछ आपको दरन जो है वो दे सकता हूं रिग्वेद एक उन्तिस साथ रिग्वेद एकियावन आठ कि परक्विड़ा करने वाले अदुर्मई दुष्ट मनिश्य को मार आए राजा या महां पे बदाय किया कि राजा से का गया कि हमारे दुश्वन को सबको मारो और ऐसा युद्द करो कि बहुत सा माल मिल जाए जैसे के युद का मकसद और उदेश ही यह हो कि माल प्टोर्णा हो यह भी वैर आपती के उसमें नहीं कहा रहा हूं डेकिन मैं सिर्सक्र्दों की बात कर रहो जाएँ कि अगर सिर्फ हम सब्सक्र्दों को ले तो उससे क्या क्या गलत स्वेमिया भ्रांतिया पैदा होती है वे तो मैं निंदा के लिए नहीं कह रहा दुश्मनों को मारो और मालो रिग्वेद 10-13-13 अगनी राक्षसों की गर्दन उड़ा दे जैसे काफिर यहां पे कहा गया अब राक्षस क्या आखिया करेंगे कि राक्षस किते कहते हैं जो कोई भी है राक्षस जो राक्षस है तो वो अगनी उनको मारे उनकी गर्दन उड़ा दे मारने की बात कही कहीं वहाँ पर क्या उनके यही कामे के मारें और अगनी सबसे आगे के इश्वर को को कहा गिया है उनको मार दें, उनकी हत्या करतें और उनकी आउंखें निकाल दें क्राह ने तो कभी मारने से आगे की बात नहीं कई अगर कही upद बाद की वह भी मैंने आपको बदाजिए इसकिर जो यूद्द की परिस्थितियों में फिर यह कहा रहूँ कि मैं इसकार समझता हूँ कुछ से कहा जा तो मैं समझा दूगा लेकिन इसने तुल्ला के लिए मैं सामने रख रहा हूँ कि यहां पर मौझूद हैं जब दो लगाते हैं जब इसे समझा कि कि हम वेद को पड़ें और इन शब्दों को देखें तो हमारे मन में आपति नहीं हूए ओर उसे हम नहीं समझेगे यह शान्तिया की बात कर रहे हैं मैं समझता हों कि युद्ध की परिस्तितीओं चार चार चार्टी से हम शत्रों को न्यापता करके उनके सारे अंगों को शितिल कर दें और उनका सब्धन आपस में बाट लें अधरवेद छे सरसट तीव चाता कांड सुक्त नंबर सरसट शिक्षी सेवन मंत्र नंबर तीन दुष्ट की खाल उतार ले ये अधरवेद कांड आठवा कांड आठ तीन चार तीसरा सूक्त और चौता मंत्र और ये मैं भावाद बता रहा हूँ ये एक शत्कार नहीं कि इनसानों पर सबकुर अब राक्षत खाली हो नहीं है कई बाहर के किसी और स्रिष्टी में के इनसानों में के कि जितने मनुश्य हैं उनके उपर मेरे लिए झाय बी उनके बात कर रहा हूँ आप रहा है कि य थीकिश्वर की वानी है वे मानगौ कि ऑर जितने लोग कोई मानते हो और मैं शुक्त रहा हुआ कि इन परिस्तियों में क्या क्या बात कही गई है लेकिन हम परिस्तियों से काटने के बाद हम इसको लाए और परचार करना शुरू करते हैं और हम एक यह इसके आपर बैन लगा देने चाहिए इस पे हमें वकल्गा करना चाहिए इस पर हमें कानुनी प्राबंदी लगाना चाहिए तो प्रसंद से काट रहें और सिर्फ नफ भी नहीं कर रहें इनी परिस्टियों में जिन परिस्टियों में यह बाते परिस्टियों कि गहीं जब करें कि यूद्ध वर उठाने के नौगत आ जाए या आत्मरक्षा में जल्म खत्म करने के लिए या संदी कहीं तूटी है उस समय में अगर लड़ाई की जा रही है तो लड़ाई के अंदर कोई बैठा तो रही है अगर लड़ाई में कहा जाएगा कि मारो लेकिन कुरान में उसके अंदर फिर साथ में कुछ नैतिक्ता की बाते भी किये जो मैं इसलिए कर रहा हूं कि यहां पर तो नहीं थी तब आपको इसके उपर आपती नहीं लगी और वहां नैतिक्ता की बाते साथ में थी जैसे 865 अभी सूरत नमबर 8 सूरह अनफाल और आयत नमबर 65 अभी उसका यहां पर अनुगात पंदी जी ने रखा था और उसको पूरे प बात करें जंग रोखने की सुला की बात करें वज्ण अला तो तुम भी जुकना सुला की तरफ वहीं युरीदु आप लुगां का अगर तूम यह समझते हो कि इनका इरादा थोकेबाजी करने का इसा उदकर यह संधी कर रहा है वहीं ना था कर आप अल्ला अनला पर व्रो कि शिच्चा नहीं है हुh जो आयते बदाई अभी आयतों का तर्ज्वां जो आयदे पर इटी उसा अधार нрав नियुक्र्णेउर्因为 यह धियों मुंख्र één मॉमिन का और उसका जो guiding principles हैं उसके जो रहनुमा वसूल है उसके जो मूल सितान थे वो मैंने आपको पढ़के सुना दिये कि इन आयतों को उसके अंतरगत पढ़ा जाएगा कि अल्ला तुम्हें उनसे दोस्ती करने को मना नहीं कर रहा अल्ला तुम्हें उनसे दोस्ती करने को मना नहीं कर रहा बलके मना उनसे कर रहा है दोस्ती करने को जिन्होंने तुम्हारे दीन की वज़ासे तुमसे युद किया और तुम्हें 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 घरों से निकाला तो जब यह बात बात आ गई तो अभी शायत पढ़ने का कोई अर्स नहीं रहा बार बार शायत को पढ़ने का कि पुरान ये कह रहा है कि इमान लाने वालों के इंटरिस्ट के खिलाफ जहें उनके तुम उनको छोड़ कर उनको त्याग कर तुम काफिरों से दोस्ती मत करना का ये आप इसको फिर मैं लियाद दिला रहा हूँ उनका अफिरों से दोस्ती मत करना जिन्हों ने तुम्हारे दीन की वज़ाए से तुम से जग़ा किया है और तुमें तुम्हारे घरों से निकाला है बाकिसे नहीं कर रहा है मना तो एक जग़ा सिधान ता गया उस सिधान के अंदर कर पढ़ी जाएंगी पुरान को समझने का यही हुसूल है और आप समझे के नहीं हम तो ऐसे नहीं समझेंगे जिसी जग़ा कोई आयत निकलेगी पर तुम फाइनल मानेंगे हम और कोई परसंग नहीं देखेंगे उसका सिधान भी नहीं देखेंगे आपकी मरदी मत देखिए आप पुरान को खलस समझते रही है लेकिन मैं समझान नहीं सबूंगा फिर अगर मुझे समझाना है तो मैंने आपको बताया आप जितनी भी आयते ऐसी आएं जो उसके अंदर करताब को पढ़ना पढ़ेगा उन तीन यूध की परस्टितियों मैं यूध की जब परस्टिती आये जो इंटिन पर आपती हो तो ठीक है लेकिन अगा इन तीम पर नहीं हो तो जब यूद्ध होगा तो फिर तो ही किया जाएगा कि यूद्ध के अंदर पीठ बागना और लड़ना और मुकाबला करना इसलिए कि फिर उसके बाद अधर्मा जाएगा वरना धर्म नहीं रहेगा ये थी सारी बात और ये मैंने कुछ बेद के मंतरों के यहाँ पर हबाले दिये और वो आयते जो पढ़ी थी और दोस्ती रखने वाली की थी उसका उत्तर रहा है कि ये तो आप महसूस करते ही है कि लूग ऐसा समझते हैं ऐसा क्यों हुआ है कोई जो आपने दरण भी हाला की हमारा जो विशह ह है वो पुरान शरीक को लेकर आपने तुर्णा के प्रिष्टी से कुछ उत्रण भी है ठीक है अपनी प्रिष्टी से लेकिन मेरा निवेदन ये है कि ये चीज ऐसी कि और एक जगा की नहीं आम तोर से हरी व्यक्ति ऐसा मान रहा है तो ऐसा जिसको कहते हैं कोई वाद भी तारिक साथ कोई उसमें जो भी आप कह रहे हैं कुछ हर्फों में फ़र्फ हो सकता लेकिन किसी की जुबान से ऐसा आया नहीं मैं ऐसा मैसूस करता हूं आपने भी बार-बार परमाया कि मैं इसको ठीक मानता हूं प्रसंगानों सारो ठीक है तो उसके उत्धरन देने का लाव नहीं आपका वब्त भी यह है कि पुरान शरीप को प्रसंग से पढ़ा जाए लेकिन जो हम साहिरा तोर पर देख रहे हैं तो देखे रहे हैं कि उसको इस रूप में पढ़ानी जाना पढ़ानी यारा का मतलब मैं तो पढ़ता ही मैं बड़ी सीवी बात यह रहा हूं मैं तो पढ़ता ही जो वेक्ति पढ़ रहा है वो उसका आख ये क्यों नहीं कर रहा जितनी सहर्दाइता से आप ये बात कह रहे हैं वो उसका आर्थ क्यों नहीं कर रहा इसका अर्थ यह है कहीं उसमें दोज है कि पीचर स्कूल कॉलेज में अच्छी बात पढ़ाते हैं कोई भी नहीं कहता गल्दी बात पढ़ा हो कोई भी नहीं कहता मेरे जल से कोई भी टीचर लेकिन अकर किसी स्पूल में कॉलिज में कोई चीद या कोई टीचर या वो एक जमात में पढ़ा रहा है तो उसको शक्की नजर से जैसे उधारन पुलिस पुलिस का उधारन मैं इसलिए देना चाह रहा हूँ कि पुलिस हमारी सुरक्षा के लिए सबको वादे पुलिस का देवाक्ती भी है लेकिन क्या आप ऐसा महसूस करते हैं आप पुलिस हमारी सुरक्षा के लिए मैं चाह देवाक्ती का में कोई कई कमी है मैं उसको जभां से कहाँ पुलिस वाले ऐसे राएं छो खुदा का वर्दान की तरह उन्होंने बहुत दहतरी रख्षा की ने बहुत युतरीन ढंक से मेरी रक्षा की दंग से मेरी रक्षा की मेरे मन में उनका अच्छा स्वरूप है लेकिन सवाल जमात का जमात का रहा है कि जमात में उसका जो स्वरूप है मेरे मैं कितना भी अच्छा सम्झी उपलिस को मैं इसलिए बीच में लिया कि इस विशय को हम बहुत सहिर दायता से और किसी पक्ष को गिराने की नजर से हम सबसे बढ़ी आप तो मुझे लगी सब लोग बहुत ध्यान से सुन रहे हैं आप बहुत बेतर घंग से प्रस्ति कर रहे हैं पर्ड़जी महाराजी अपने बहुत प्रस्ति कर रहे हैं नतीजा जो भी हो हमें एक संकल्प तो जरू लेगा है कि हमें आपस में पैंक्षा है ये संकल्प तो जरू लेगा है पर्ड़जी सब देखे प्रधान जी बड़े विद्वान तो होने के नाते बुद्वान तो होना जरूरी भी था प्रधान जी ने भाई साब की अकलमंदी की तारिफ की और मेरी भी पर आपने लिए नहीं कह रहे हैं। ऐसा है, मेरे भाई साब ने जो बेट के संदर में दुष्टों को मारो, फीटो, काटो की बाती हैं, ये पहले ही इन्होंने अपने वक्तर में उसके स्पश्टिकरन दे चुके थी, कि जहां पर आतंग बाद फैला रहा है, चाहे वो मुसल्मान आतंग बादी हो, चाहे वो नक्सलिस्ट आतंग बादी हो, अभी तो एक ट्रेंग कही अगवा कर लिया खा, पर उन्हों को मुसल्म कोई भी हो, दूष्ट चाहे, कोई भी हो, यहां पर कोई संप्रदाय की बात नहीं आई है, लेकिन कुरान में तो केवल संप्रदाय के लिए ही कहा है, कुरान में संप्रदाय को छोड़ करके औरों के लिए दंद देनी की बात नहीं है, वहां पर जब वेद में जहां तक मा आणि आप गया जो दूष्ट हैं तो उन्हों के दंड देने की बात है लेकिन कुरान में दूस्ट्टों को दंड देने वाली बात तो नहीं है तो एक वर्विशेश का नाम लिया जा रहा है जो गयर है तुमसे जो अलग है उन सब को मारो काटो लुटो पीटो रही बात कि जिन लोगों ने वहां से निकाला अगर जिन लोगों ने निकाला उनसे तुम नफरत रखो दोस्ती न रखो तो नफरत दोस्ती किन से न रखो कि जिनों ने तुमको तुमारे घर से निकाला पर आज तो वो परिष्थिती नहीं है, आज तो कोई आरभ ममालिक से कोई शौदी आ रहे हैं, या से किसी को नहीं निकाल ला है, तो कम सको आज भी तो यह आयत मनसुख कर लेना चाहिए था, इन आयतों को बदन देना चाहिए था, पर नहीं हो रहा है, दूसरी बात, जहां दोखा देने वाली बात है, तो मानों मानों के साथ धोका क्या दे, पुरान का अल्ला तो सरम दो जगा धोका दिया है, अल्ला ने साफ तो मकर करते हो, तो मैं भी मकर करता हूँ, मैं सबसे बड़ा मकर करने वाला हूँ, मकर मने धोका होता है, तो जब अल्ला बंदे के साथ दोगा करें तो भला बंदा कोई बचाएगा इसलिए तो लोगों ने कहने के लिए भी लोग मजबूर हो गए कि बंदों को देखकर मुंकिर हुई है दुनिया कि ऐसे बंदे हैं जिस खुदा के वो खुदा कोई अच्छा खुदा नहोगा नहीं पाद पाद तो मैंने यह निवेदन किया कि इनके बातों से तो आपने आप ही बात कट रही है लेकिन वेड़ में कोई ऐसा आप्छेप यह दिखाया जाए कि जहां पर मुसल्मानों को इसायों को जैनियों का बोधिष्टों का कोई संप्रदावालों का नाम लिया गया हो कि उनको मारोकाटो नहीं दुस्ट दुस्ट जो है दुस्ट किसी कौन का किन हो उन दुस्टों को दण देना यह परमात्मा की नियाए ववस्ता है और परमात्मा की विदी यही है वहाँ पर कोई जाती वर्ग मिशेश का नाम नहीं है रही बात कि कुरान के साथ वेद का तुरूना करना मैं पहले ही अपने वक्तम में इसका इस्पश्टी करण दे चुपा हूँ कि कुरान के साथ वेद का तुरुना करना किसी भी हालात में संब़ नहीं है, क्योंकि वेद जाती विशेश के लिए नहीं, वेद वर्ग विशेश के लिए नहीं, संपरदाई विशेश के लिए नहीं, विश्यों के आना में शांती फैलाने के लिए ही, मानो मात्र के लिए अगर एक ही वेवस करते हैं के काओं घ्म के रांप और वानाजिए फञाए तो आपने आप हाशाएं शांती य। अब AWP लाजब करते हैं जब आला पसंद नहीं करते हैं फटार खैलाने वानों को तो यह अक्ता किसी मौमिनों ने काफिर ना उर्या मिंधूनि मुसल्मान मुसल्मानों को छोड़ कर काफिरों को दोस्त ना बनाओ दिल से और दूबाण से अगर दोस्ति रखते हो तुम का फिरोदी ने तो एसा परसलिस पर बीरोदी बात हो रही है न accounting engineering के और से इतर सब जबंदे किस टीन इनियम कर दोस्ते के गुझाईश है कष्ष्ठीआ के बीरूद बातों की गुझाईश है में है और कुछ हादीरा में है जबके पुरान को अल्ला ने साफ शब्दों में जिकर फर्माया है कि पुरान को एक दाथ में नाजल किया गया और ये तारीक मुर्तजा के साथ तो हमारे भाइसावे बैठे हैं इनके साथ भी बात भी और जाकिन नाइक के साथ 2004 से मेरा निरन करेंगे दोनों को हम तूर्णा करेंगे दोनों को देखेंगे तो दोनों में आस्मान जमीन का अंतर है तो जब दोनों में आस्मान जमीन का अंतर है फिर हम दोनों को ले करके ये कैसे कैना हमारे ये संभव होगा कि दोनों से ही शांती का आना संभव है अजब दोनों को हम एक ही सिद्ध करने में तुलेवी हैं दोनों को हम एक ही मानने में लगेवी हैं कि वेद भी इश्वरी ग्यान है और कुरान में इश्वरी ग्यान है जबके दोनों परश पर विरोधी बाते हैं तो जो बाते वेद में है वेद की बातों को कोई जाती विशेश के लिए नहीं कोई वर्ग विशेश के लिए नहीं कोई संप्रताय विशेश के लिए नहीं है कि जाती विशेश के लिए नहीं, कोई मुल्क वालों के लिए भी नहीं है, पर पुरान तो मुल्क वालों के लिए भी है, जाती विशेश के लिए बर्ग विशेश के लिए तो वह हिदायत है ही, वानों के लिए वहां गुंजाइश नहीं है, इसलिए हमें ये समझना है, कि जब हम दोनों को चार को एक ही मिलने करके चल रहे हैं, तो दोनों में मेल है यह नहीं, तो हम एक कैसे मान सकते हैं दोनों को, मेरा मूल प्रशन यह है, कि जब दोनों की मानता अलग है, तो हम फिर दोनों को एक कैसे मानने, कैसे मानना कैसे संभव है, यहां पर मेरा मूल है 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 रही बात रही बात है जो शांती की तो दोनों में विरोदी बाते हो जाएंगी तो शांती का होना कैसे होगा तो इंच्छा शांती तो जब विरोधि बाते होंगी तो दोनों में शान्ति नहीं हो गी बड़ी बात थो इनले का हम यह बात यहां forced . जो जब आ हम मानते हैं दोनों में विरोध होद है और विरोध है तो आप हुआनवाने तो दोनों में शानती होगी और लाने पड़े कि ताली नहीं इन घड़ धांगे ताली ना ऐब कि यहां पर बार बार ये कहा कि कुरान एक वर्क विशेश्ट की बात करता है। बैट तो खाली दुष्टों को कह रहा है। बात ये है कि जो आप कहे दें क कुरान का लो बड़ी एक बात है। कोई बात ये है कि इश्वर चाहे तुमने गलत समझ लिया हो आप अगर अल्ला कह रहे है चाहे जिन शब्दों के अंदर बात करें उसी को कह रहे है तो उसका नाम तो अगर आप मुझे कोई बैसाच कहा रहा हूं से मुझे उसका नहीं आएगा लेकि नादर इसे लीजे और ये कह लिए कि तुमने गलत समझा उसे लेकिन इसलिए कि वही इश्वर है और आपके मुझे की मुझे का नादर हो जाता है यहां पर मैं अब खुद नहीं कह रहा किसे कहा उन्होंने मतन जैसे इसलाम को नहीं मान लेका उसे दुष्ट कहा यह वर्ग विशेश नहीं हुआ यह समुदाय नहीं हुआ यहां स्वामी धैनन जी नहीं लिखा है मैं उनका नुवाद लेकर आया हूँ उन्होंने खुद ब्रैकेट लगा कर लिए लिखा है कि तू वेद निंदक को अब दुष्ट किसे कह रहे हैं वेद निंदक को जो वेद को नहीं मान रा जो वेद की निंदा कर रहा है तो अब जितने यहां पर वो लोग है जो अपने आपको हिंदू ये सारात्म्धर्व नहीं कहते हैं वेदिनिंद्ग है ये वेदिनिंद्ग समय कह रहा है ये सौमी देनर्म नहीं लिखा या पर मैं इपनी तरफ से नहीं breaking ये कह रहे है कि तू वेद मिंदग को काट डाल, चीर डाल, फार डाल, चला दे, फूंक दे, भस्न कर दे ये वेद का मंत्र है, ये बारवा कांड है अधरवेद का, पाचवा सूक थे और ये मंत्र था बासट और मैं सच कह रहो आप से, ये भी मैं इतरास के लिए नहीं कह रहा आपते के लिए, लेकिन एक एमिक से देखिए चीजों को, जो हमारे पास हैं, जिसे आप समझ रहे हैं कि ये आफसा से ये इश्वरी गरंत हैं, इसमें तो आपको ये लगनी रही हैं, अपने अलावा दूस में थरी बार आए है कि जिसे हमारे दर्पन्डी जी महिदे ने दोराय ऐशायद शाम तक ये दोरायी जाती रहे की, और मैं एक ही स्टकर करन देता रहोंगा, मैं एस्टकार बारО वही ने देता रहूँगा, कि करां तो ये कह रहा है, कि दोस्ति मत करो समुधाय की बात कर रहा है दोस्ती उनके पुरान उनसे दोस्ती मत करो इमान लाने वालों के इंट्रेस के खिलाफ उने छोड़ कर तुम दूसरों से दोस्ती मत करो और मैं बार बार शाम तक इसका उत्तर यही लेता रहूँगा कि मैं सिद्धान बता चुका आयतें बता चुका उसके अंतरगत पढ़ना होगा उसको और अगर आपको यह सिद्धान नहीं बानों तो उससे समझे किसी पुरान के जानकार से दावा क्यों करते हैं कि नहीं हम उसके अंतरगत नहीं पढ़ेंगे और यहीं से मानेंगे तो उसके अंतर कर पढ़ना होगा कि पुरान ये कह रहा है कि जितनी दोस्ती नहीं करने की बाते हैं उससे संबंदिक जितनी आयते हैं उससे उस संदर्ब में कि तुम्हें जिन लोगा ने तुम्हारे घरों से नहीं निकाला और दीन की वज़ा से तुमसे लड़ने के लिए उससे दोस्ती करने को मना नहीं कह जा रहा अब किसी जगह मुटसर समझेक में कहकर निकल गए और ये एंड में कह दिया कि जितनी बाते हैं ये उस संदर्ब जिसको बार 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 उसका उधर रणेंगे मैं बार बार आप युद संबंदी आयते कुछ बताएंगे मैं बार और ये ये इद्म आप ऩ Sie First लोग क्यों है अगर आप किर रहें के पुरान शांती की बात कर रहा है फिर पहुते लोग मुसल्मानों में क्यो ऐता है उन एक जिन को देखकर कर ये शुवा के नहींडार शांती की बात नहीं कर सा बात यह ए किगर मुसल्मानों के थार्ट विश्व बिभ लिवर आतर पिर नहीं जानते हैं कि विश्व ने हैं सारे उन्दों के उन्दों पांच प्रतिशव पुछ नहीं है हिंदों के तो अगर जिनों ने वेट को ठीक से लोगों में रखना चाहे उनकी शंख्या पाइंट में नहीं है बाकई सारे वह लोग करें जो वेट वृत कारे कर रहे हैं अब मैं वेट को परकना शूब करना हूँ उन हमाले के वह बहुत बड़ी संख्या हिंदों संख्या राखते पक्रों को बढ़ी संख्या मुसलमानों को 1 संख्या और उसके बाद पिर प्रॉण ये कह रहा है वह बाद आ जाए तो जगड़ा मत करना जियाती से उस वक्त के थी जब पित्ड़ा पहलाने से बाद आजाए लड़ाई सी वस वक्त के थी अगर तो ये फिर उसके बाद प्रेगंबर मुहमद साब ने इसका और इसमेशी करण मजदूरों पर हाथ मत उठाना फनों के प्रिक्ष है उनको मत काटना कहीं आग मत लगाना इतनी बाते उन्होंने लोगों को बताई और कहीं कि अगर युद्र आही हो ही जाए और ज़रूरी हो थियार उठाना फिर समझने उन पर इस सीटियों में जो मैंने बताई अब मजदूरों से उसकी सहायता के लिए ख़तना उसके इसके उपर हाथ उठाना और इनके ऊपर हाथ तो लगाना वचेशंद आंग बत लगाना वो धर्म यह काएगा किसी जगा बंभेग देना वो बहुत से लोग मर जाए उसके अंदर यह मिंदनी है यह आतंगवाद है यह फिर इसलाम नहीं है और फिर उसे देखने के बाद लोगों को खलत पहमी होती है जहां पर लिखा कि इने माड़ा हो इसे नही है यह फिर बिखा कुछ रहे जो हो इसे में एक शूटी सी पुस्तिकाई में लाया हूं यहां पर कुछ लोगों को मैं दे दूगाई कुछ कुरान के कुछ वो धोड़े से खाली सैंपिल है शैंती पेकाम उसका ना में तो मैं तो सिध्या बात कह रहो है यह वो तो खाली होगा इसमें बहुत बड़ा अंतर लोगों के समझने में है लेकिन फुरान क्या कह रहा हो वेद क्या कह रहा है इस पर मैं करना चाहूंगा कभी बात और चाहूंगा कि फिर बैटे हम कभी और इस टूतत रिसालब जिसे इसलाम कहता है यह उसका मुलसितान थे तो अगर इश् इसलाम की वाहशा में आप उसे यह कहते ही इसलाम के रिष्यों के अंधाका प्रवाहिक आफ्वा तो लिए उसके आप आपते। कि आप यह की अश्यूसे वाहशा करना लगाजिए यह बेडें बात प्र आद्वान को मानता है कंभी बेटेंगे इस पर बात करेंके आप कि तू वेद निंदक को यह आरी समाजी बाद के काट डाल चीर डाल भसम कर दे और जला दे और भी है आगे मैंने नहीं पढ़ा उसके आगे वाला जो है बैने पढ़ा नहीं और फिर आप से मैं बार बार कह रहा हूं जो मुसल्माइने उनसे भी कह रहा हूं इसमें गलत कहीं कि नहीं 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 हो आपको युद्गी बरिष्टि एस संबंदित कुछ बात है किसी खास कुछा में में जहां पर ज्यादा सफ्थी की जरुवात होगी तो उसके वड़ासे हमें नवरत नहीं कहनी है वेद धिनदक you फिर उसके अलावा हिंदुों के अंदर भी और और बहुत बड़ी संक्या हो जाए कि बेद निंदक वो भी समुदाय बन जाएगा अपने आप पे जिसे काफिर कहती है कि मुसल्मानों के लाव बाखी काफिर है यहां पे बेद निंदक हो गए सारे उनके अलावा जो वेदों में आस्ता रखने वाले एक ही स्रोथ है वही बात ह आप दो आप अपने भाईयों से युद्ध करना होगा नहीं हटोगे हटोगे तो अधर्म हो जाएगा इस वक्त लड़ना होगा तो यह परिस्थितिया होती है युद्ध की जिसके अंदर कहा जाता है और बाखी में प्यार मुहबत की शिक्षा होती है हें हम न कुरान के विशे में कोई असमध्यस रखें और लेज बात तो अधर्वेद भार्षा शिद यालन ने नहीं किया है इतना भाव है और वेद का अर्थ कही भी केवल पुस्तक मात्र नहीं है मारणी तारिक साथ मैं इनिवेदन करना चाहूंगा वेद का अर्थ पुस्तक नहीं है विद जियाने, विद विचारने, विद लावे, विद सत्तायाम चार अर्थ में हैं थोड़ा आहम अपने साथियों के लिए भी दिविदन करना चाहरा हूं कि वेद का अर्थ जो जियान विचार पूर्वक तर्क पूर्वक प्रत किया जाए सब के लाव के लिए हो और प्रत्येद काल में जिसकी सथा हो वह वेद है न तो किसी समय से पहले या समय से बाद में बाजित हो जाता हो वो वेद नहीं है उस अर्थ में वेद निंदक शब्द लिया गया है जियान विरोधी जो लोग हैं सही मारक के विरोधी जो लोग है तो वेद के विशे में भी आपके अंदर ये कही भावन ना जाए कि वही भावना है जैसा कि ये बिल्कुल नहीं है इसलिए मैं डियादम करना चाहा वेद की भावना वेद निंदक का मतलब ज्यान विरोजी देखें अब है कुझे समय अब चल रहा है उसमें शांती को ले करते हैं ज़रूर बहुत है और आवास से बात कर रहे हैं लेकिन मैं जो बात कह रहा हूँ मेरा जो प्रशन था इसको आपने कहा थी अंदाज में कहा जैसे हमारे मस्तिशक में पुलिस की एक छवी बनी है हमारे मस्तिशक में डॉक्टर के प्रती ये छवी क्यों नहीं बनी कि डॉक्टर मारता है जबकि हकीकत में आप कभी अख़वारों की निल्स पेपर देखेंगे तो कई बार आपको लगेगा किड़नी बेच खाए चलाना काट क्या डॉक्टर ऐसे नहीं होते होते हैं कम वक्ते मैं तो खिड़नी नहीं निकाल सकता डॉक्टर आमीत ने निकाली लेकिन फिर भी डॉक्टर के परती ये भावना क्यों नहीं आई कि ये ये जो है गंदा है फिर मैं निवेदन करूगा कि अपलों के जो शान्ती को ले करके चली ठी अब शांती से हट करके इल्हामी किताब में आगा अब इल्हामी किताब पुरान है या बेद उसको सिद्ध करना बड़ा जरूरी हो गया एक पिनिट मैं पूर लिजे मैं बोल रहा हूं वो तो असे आगा ये तारीक साफ की कह रहे हैं तो मेरा मेरा कहना इसलिए जरूरी है इसलिए सुनिये फिर ध् मैं कितना इसलिए जो पैरण क अजय दो attempts अजरूरी को थे सब कुए को अचलन हानिा एक यह से एक पराँर जो टायर पंक्र रचल करता है और बनाता है तो नहीं गए लेकिन मैं आप नों को ये विष्वाज दिला दू कि वेंड का इश्वर और पुरान का अल्ला दोनो एक नहीं है आप कहेंगे कैसा आज उसका प्रमाली कि इश्वर और अल्ला में उतना ही भेल है जितना कि हम जमीन से लेकर आस्मान तक देखते रहे जबके आस्मान शर्द का अर्थ नहीं है इन्नों के पास नहीं है ये तो एक दो तिन चार पांचे साथ करके बना दिया है पर मैं अबिद आओ कि उसका रखाली जगा को जितना हम जमीन से देख रहे हैं इतना ही अंतर है अल्ला और इश्वर में कियोंके हमारी याँपर पर्मात्मा जो वेड का पर्मात्मा है वो बनाता नहीं है लेकिन कुरान बनाता है पुरान के था खुन हो जा फैकुन पस हो जा कुरान के अंदर में अल्हान नाम की एक महिला है कि मर्यम नाम की एक महिला खुआ में पानी भरने के लिए गए उसने पर्चाएं को देखी ये किसा पाइवेल में भी आया है तो पर्चाएं को देख करके उटर गई घबरा करके पीछे के तरफ अटने लगी अल्ला का फरिष्टाएं जिवराईल ने कहा है मर्यम घबरानी की कोई बात नहीं मैं एक ख़बर देने के लिए आया हूं तेरा पेट में बच्चा होने वाला है तो मर्यम कहने लगी क्वालत रभ्य अन्ना यकुन ली वालत नुवलम यम सस्नी बचर के मैं कुमारी हूं कोई पुरुष मेरे शरी में हाथ तक नहीं लगाया मेरे पेट में बच्चा ये तो नममकिन बात है तो फिर अल्ला के तरह मुखाती हूए तो फिर जिबरेईल ने सुना दिया इन्नमसल आईसा इंदल्लाही कमसल आदमा खलकहू मिन तुराबिन सुम्मकाले लहुकुन फयकुन एर छोड़ो इसा को देखो आदम को आदम को तो मैं बिना मां और बिना बाप का बनाया तो जब मैं बिना मां और बिना बाप का बना सकता हूँ तो मर्यम को मर्यम के पेट से बिना बाप का इसा का बनाना को यसा का बनाना को यसा को जाता है तो जब फिर पूछा गया के मर्यम गर्वती कैसे हुई तो अल्ला ने फिर कहा वह इन नहीं अल्लान क्या कहाँ कि अल्ला ने मर्यम के गुपतिंद्रिये में फूक मार दिया और मर्यम गर्वकी हुई फुरुजा शब्दाया वहापन लेकिन वेद का परमात्मा ये काम नहीं कर सकता वेद का परमात्मा कहता है कि ये स्रिष्टी नियम बरद विग्यान बरद एक कुमारी महिला के फेश संतान उत्पत्ती होना ये वेद के परमात्मा की बस की बात महीं है तो कुरान का अल्ला और वेद का परमात्मे एक हुआ क्या ऐसा एक नहीं ऐसा हज़ारो परमान है तो कुरान का अल्ला महदूद एक शक्स है एक डैक्तिविशिश का नाम है जो अल्ला ने साफ शब्दों में जिक्र फर्माया है वाल्ला की आसानत फर जहा फर रफक ना फी है मिरूहिना वजहन लाबना आयत अल्यारमिया कहा ये बाकी जब अल्ला के लिए कहा गया है कि अल्ला क्या है तो पुरान ही गवा है इसका अर्रह्मान अर्श इस्तवा के अल्ला अर्श पर रहता है अर्श कहा है साथवा आस्मान पर साथवा आस्मान पर अल्ला ताला बैठते है और क्यामत के दिन जब साथ मास्मान से अल्ला ताला नीचे उतने लगेंगे तो अल्ला ताला को जिस सिगासन पर बैट करके अल्ला उतरेंगे उस सिगासन को आठ फरिष्टे रोके रहेंगे वहाँ क्या शब्दा है रोके रहेंगे किसको फेश दे लोके रहेंगे उस तखत को किस तखत को जिस तखत पर अल्ला बैटेगे अब तखत पर बैटने वाला शरीधारी होगा या निराकार होगा तो कुरान का अल्ला तो शरीधारी है मुझसिम है और बेट का परमात्मा मुझसिम नहीं है शरीध हरी नहीं है इसलिए अच्छुक्रम अकायम शब्द आया है बेट के अंदर में कि परमात्मा का कोई क्राया नहीं है बबात तुलसी ने भी कहा इस बात को बिन पक चले सुने बिनु काना वो बिना पैर का चलने वाला है लेकिन पुरान में अल्ला ने तो साफ कहा है कि जब अल्ला ताला सात्मा असमान से नीचे को रूतरने लगेंगे बहाँ पर सुरा बकर सही शुरू हुआ वाइजु काल रबुक लिल्मलाइकतिनी जालुन फिल अर्द खलीफा चैने से चैने खलीफा भी जाँ तो मिट्टे लिया वो सबने मना किया लेकिन वो मिट्टी लिए आया, जिसका नाम आज इसलाम वाले शैतान कह रहे हैं, या हर्ज करते समझाते तो पथर मारते मारा जाता है या नहीं जाता है या वह अबात अलग है, और ये पुरानी और पुरानी दोनों में मामला यह है, यह पत्तर मारते है शैतान को, और हमारे हिंदू घराने के लोग भी रावन जलाते हैं, अगले बश्च भी रावन तयार हो जाता है, और वहां भी अगले बश्च शैतान तयार हो जाता है, तो उसे ही शैतान कहा जाता ह मर्दूद कहा रहाता है तो वो मिट्टी लिया मिट्टी लाने के! अल्ला ने कुशित लवे पूत्रा बनाने के लिए लिए लगां पूद्मा फॉत्रा भाना पॉत मैं लगा सुपार्णा माकुष्टा फॉत जो ठाल जाओ act तो बोले मैं निकल तो जाओंगा लेकिन हमारी मज़़ूरी दो तो आल्ला ने का पालमाय मानाकल लातस्चुदलिना खलकतन भी अदया अस्तगबर तामकुंत मिनलालमीन तुझे क्यों कर इंकार हुआ तुझे किसने माना कि इसको सीदा करने से जिसको बनाये मैंने अपने दोने हाथों से वहाँ पर बियताय शदाया यद्दून के माने हाथ जिसको मैंने अपने अपने बनाये दोने हाथों से वाया हमिनो आरिशा रभी का फाव कहूं यूमा इजन सामानिया शब्द आया है कि अल्ला ताला कियामत के जिन सात्मा अस्मान से जब नीचे के और उतने लगेंगे तो आज फरिश्टे अल्ला को रोके रहेंगे कि वेद का परमात्मा कहीं शरीधारी हो वहाँ पर अच्छुक्रम अकायम शब्दा और अनेक शब्द से परमात्मा को संभूदित किया गया है तो परमात्मा का कायानी है परमात्मा शरीधारी नहीं है इसलिए इससे ये साफ जाहिर हो रहा है कि जिसे उल्जन में हम उल्जेविये हैं वो उल्जन तो यहीं पर ही अटक रही है बात कि हम इसके निश्कस तक जब तक नहीं पहुचेंगे कि अल्ला कौन है और परमात्मा कौन है और परमात्मा की वानी कौन है और अल्ला का कलाम क्या है जब उस निश्कष तक जब तक हम नहीं पहुँचेंगे तब तक ये हम लोग के लिए निर्णे लेना भी संभव नहीं होगा कि सही कौन है और गलत कौन इनी शब्दों के साथ मैं विराव देरा यह हमारा आज का विशे था क्या इस्लाम शान्पी की सिखाता है बात जो अभी यहां आकर के प्रसंगांतर हो रही है कि क्या वेव और इस्लाम या कुरान शरी एक ही यक्ति शब्द तो मैं नहीं कहुँगा इन इही की रचना है एक ही का इहां है तो यह प्रसंगांतर हो रही है मैं समझता हूँ कि अब इस चर्चा को यहां विराम लेती हुए आप दोनों 2-2 मिनट 5-5 मिनट के लिए कुछ शान्ती पर इस प्रकार की चर्चा रखें मैं 2-3 मिनट पहले कुछ कहना चाहूँ परमात्मा की रचना में और मनुष्य की रचना में क्या रखें आप तेड के पत्ते को देखते हैं मनुष्य के शरी का निर्मान देखते हैं छोटा सा बालक होता है उस पर खाल वो जब बड़ा हो जाता है शह पुटका साथ पुटका जवान हो जाता है वोई खाल काम करती है खाल ने करते हैं प्रिड का पत्ता अंदर से बढ़ता है उसके उपर कोई चीज थोपी या उपर से रखी नहीं जाती माकान में इंट लगाते हैं यह मनुष्य की रचना प्रतीत होती है कैसे पता लगे मैं चाहूं जिसको मनुष्य की रचना मालों मैं चाहूं जिसको भगवान की या अल्लह की रचना मालों ऐसा नहीं अंतर है मनुष्य की रचना में उपर से चीज ठोपी जाएगी अल्हा की या भगवान की रचना में वो चीज अंदर से है यह प्रसंग यहां आकर अटकेगा कि अल्हा का वर्णन जैसा किया जा रहा है शरी धारी है तकषपर है तो हम प्रसंगांतर खुन जाएंगे मैं प्रसंगांतर नहीं जाओगा और प्रसंग को आज यहां विराम देते हुए एक बात जरूप मैं कहना चाहाँगा जो भी मैंने कही है मैंने एक दरिश्टान ते जरूप जिया है पुलिस का और डाक्टर का उस पर हम ध्यान रखेंगे दूसरी एक शब्ड पर और विशेश ध्यान दूँगा धरम और संपरदाय पर आज मुझे बड़ा अच्छा लगा सुन करके कि कुराइम शरी संपरदाय को नहीं मानता वो दीन को मानता है धरम को मानता है स्वामी दयानन का एक वाक्य मुझे स्मान आता है मैं आपकी सेवा में निवेदन करता हूँ स्वामी जी से पूछा कि आप सबका खंदन करते आते हो आप इन से विशेश क्या बतलाते हो स्वामी जी ने कहा कि मैं परश्र करता हूँ आप से आप बताएं कि अगल होता है तो एक तूसरे के विरुद होते हैं वह अविरुद या सिमिलर होते हैं आगर विरुद होते हैं तो दोनों धर्म नहीं उसकता है और अगर अभीरुद है on तो पर्थक पर्थक होना बेर थे बेकार हैं अलग-अलग केंवेना रख़िए आपम तो इसलिए स्वामी सब्कार एक ही होता है यही हम विशेश कहले हैं । हम अगर आज यह स्थापित करते हैं कि धर्म तो एक ही होगा जो लोग ऐसा कहते हैं ऐसा माल लो कोई कहता है ऐसा माल लो ऐसा नहीं मैंने का चोर भी सही दाको भी सही लुटेरा भी सही ऐसा नहीं यह नहीं हाँ धर्म एक होगा उसको सेटल करने के लिए वो क्या चीज है स्वानी देनन को बहुत सुंदर एक बात कहीं कि धर्म वो जिसका कोई विरोध न कर सके अगर कोई बात ऐसी आएगी जिसका कोई भी व्यक्ति समाज में ख़ड़ा उपर विरोध कर सकेगा हम उसको प्राइमा फेसिया यह माल लेंगे कि यह धर्म नहीं और उस पर एक पैन ल कपूर हों दौनों वक्ताओं जी विदन करूँगा अपने अपने समापन के रूप में एक शांती और आगे यस चरचा सवस्थ परमपरासी इतनी शांती से आज यहां जली है इतनी शांती से न केवल यहां बल्कि स्थान स्थान पर ये चले और आप में जैसा पैदा हो आप में ये जज़वा पैदा हो कि हम इस चर्चा को सुने और शांती का शांती से धेरिये से दोनों विद्वानों की बातों को दोनों पक्षों की बातों को और किवल यहां इस चर्चा को इस रूप मेंने किये पुरान शरीफ के हम कहते हैं अगर पाइबल के संबंद में भी है या पुरान के संबंद में भी है तो हमें उस चर्चा को सुनना चाहिए और हमें कुछ ऐसे पक्ष समझने चाहिए हमें ऐसे कुछ पैरामेटर्स न दिमा वेद में जहां कहीं भी ऐसी बातों का जिकर है वहाँ पर इस्पेसिकली टैटिकली लिखा है। अनार्ये शब्द, वेद जिस्टम, वेद निंदकम ये शब्द लिखे हैं। और आर्ये शब्द का आर्थ जाती विशेष्नी ये बंद हो, ये भी ध्यान रखता है। आर्ये शब्द का आर्थ है, स्रेष्टो, मैं एक शब्द की और आपका अगर्दिहां दिला दूँ, आप एक शब्द का बहुत अप्रियूक करते हैं, अनार्ये करते हैं सब, करते हैं ना, अनार्ये शब्द हैं क्या, अनार्ये, अनार्ये को जब आप फ्रिक्वेंटरी बो करके बिगण करती वो शब्द अनारी बन गया बंदो मूल तर्टो भीद है तो तारीक सापी जिसको एकसप्ट कर रहे हैं हमें उस पर विवाद में नहारा विशय बस्तु है नहां जाएंगे एक कम्तेर के लिए बात आई जरूर तो उसको सपष्ठ किया मैं निवेदन करूं दोनों बंदों से फोड़े फोड़े समय के लिए उसमें समय की पाबंदी और आज की चर्चा गोस्ठी का ये सुरूप न रखके इस बूस्ठी को और इसकरे से आगे बेतर तरीके से बना सकते हैं नियम उपनियम में बन करकी एक दूसरे की इज़त खराब हो उस भावना स करना यह कंदेना कंद से नहीं मैं आपको एक छोटा सा दृष्टान दैता हूँ क्किन आपके लगuba कट हुआ और को कुछ अजीबसा लगता है तो ठीक इस प्रकार से आालोचना इस धंसे करने चाहिए आलोचना का तरीका तरीका ऐसा होना चाहिए जैसे आप पाल कटवा करके सुकून का अनभाव करते हैं दूसरे को नीचा दिखाने की भावना से हम बाद विवाद तर्क वितर्क चो किया जाता है वो बेकार है उसका कोई फल नहीं होगा और जैसे लाकून काट करके आप सुकून का अनभाव करते हैं ऐसे हम दूसरे की बात को काटेंगे क्योंकि संसार में जिसको खंडन कहते हैं तारिक साथ वो अधित है अगर ब्रिक्षर का तना थूँठ खड़ा रहे उसका कोई वकत नहीं है कुट को हम काटते हैं ARI से फिर तो असको आरा मशीन पर करके लिए आते हैं चैरवाते हैं पिर वड़की उसको रंदा मारता है दीष्ट अगर यह सब परकिरिया नहीं हो धिर था नहीं की परकिरिया नहीं हो तो शायद हम मतलब ये तो कहींगे हमने खंड़न नहीं किया बहुत अच्छा किया लेकिन कुर्सी नहीं बने सामने रखी टेबल नहीं बने तो लूँ मैं इतनी बात कहकर कि बात को समाप्ट करूँगा और तारिक शाथ के बना नहीं है तो श्रक शफी आखिर में पंडी जी मौदा ने कहा ता उस पर मैं आदे मिनट की बात हो वह बहुत जुरूर फूंक मार के बताएंगे और यह कहेंगे और वहाज को यहां पर दूरूर कही ने किसी बाहने से लाएंगे कि मर्यम की गुप दिंदरी में अलाने फूंक मारी और किसी ने किसी बहाने दे आ जाएंगे वहां तो उसको कहेंगे दुगू यहाँ पर तो अब मुझे आता यह बात पर आपनाने आता में रेट वागे अब मैं बिलकुल मैं तो किसी जगह कहीं कोई कोई किसी जगह ज़रा पूख मारी अगर यह अनुवास नहीं है उसका मर्यम ने और वह मर्यम उसका बिजिकर करो जिसने अपने शार्म बड़ा अच्छे अलफाद गोले इस दो जिसने अपने शर्मगाह की उसके फरुक्षा की और शारक उसमें नहीं गूप दिए और हमने अपनी रूप हूं की पूकष के लिए तो आदम के लिए थी खुक्ष हां वृट तो पूरुर के तो हमने ऐसा किया था और हमने पैदा कि अब यह की यह विरोधा भास है नहीं है कि आ बगेर बुरुश के बच्चा हो सकता है नहीं? अगर इसके ओपर विछे पर बात, अब मैं चाहूँगा आएंता हो, और मैं कहूँगा होगी, और हो सकता है. और कभी नहीं हुआ है, लेकिन हो सकता है. डियोलिजीकली मैं बताओंगा क्यों हो सकता है. और कल पर अभी ऑब इस प्रिसंट की उपर चीज़ें आई आई है। जो टूबर आए है। कर दो cousin जी आजो मायए है। और था में है। mês जुतुका है। होता है अनिमर्स में होता है इंसानों में नहीं होता लेकिन अप वास भी सिधान्त का भाग होता है कि दिल ओड़ी तरफ होता है और नहीं ऐसा भी हुआ है कोरोंडों में एक अच्छा हुआ इसलिए के बाद सिर्फ पॉलराइजिशन हुआ जैसे के होता है बहुत सी इसमें मनिश्यों में नहीं होता लेकिन वह अपवाद भी किसनी चीदें जो कल असंभा मानते थे आज संभा है कि कौन कहता है कि एक जैसी उसी से लेने के बाद डियने से वहां से हट के वह एक केस के अंदर हुआ वह उसके खिलाफ नहीं है वह अनुवाद जो गलत किया था और इस अंदाद में मुझे बताया किया था कि यह दरूर कहेंगे यहां पर तो वह जरा सा ठीक कर लें उसे आइसला के लिए उस अनुवाद को वह फूट बारी वह सब में आदम में में भी वारी है अब उसको जह सब्सक्रांत की आखे रखंगे कुशनाग्या को खी यह लिए और विज लिए आप में नreu Bakर को कि सब्सक्रात और इश्वर मकर करें तो उसका उसका है तो यह तो जब इस पर विशे पर बात आएगी लेकिन इतनी बात मैं और कहना चाहूंगा कि हमारा विशे यह था मैंने वेश से सिर्फ एक प्रसंग दे दिया एक बस एक विशे था शांती और शांती के संबंद में दिया शांती और संबंद में दिया और इसलिए दिया कि यह बात कई बार आई थी और दिर्श वहुदे की तरफ से भी आई थी कि इस बात को भी दरा सा समझाईएगा आपके वाहां से शुरू के यहां तक इतलिए मैंने कहा कि वेशे बदलने के बाद जो बातें कुछ और कहना चाहती थी इस बात कि वह बात कि पर दो दो खोड़ दूगा जिसको नहीं कर पाया और जिसको मैं नहीं समझा सका वो मैं नहीं मानूंगा सचाई को मैं नहीं हटा था मैंने Jord का दिया था क्या Quran शानती लेकिन वीच में वीच में प्रशनायाग इसली हमें वेद को को लाने के बाद अधिर उसी प्रसंग कुरूशी सबजेक कॉर शांती और यूदार मारने की बास्ते हैं नहीं हटा लेकिन उसको इस्तिमाल करने के तो हम उत्व विशे से नहीं और मैं किसी चीज़ से नहीं भाग रहा है। आप आप जीजे जिए रहे का हम उसे बात करें गई था अगर भाग पाग जे तो मैं मानना छोड़ दूगा इसे इसलिए कि और और मैंने बहुत विशेते छोड़ी आज तर जो मैं पैदा हुआ था के पुरान यहай बास कर लенд कर ले कभी हम सिर्व बैठे किसी बात को कर लेakukan क्लीं मैं यह अङज सकूँगा यह तो उसके बारे में थी जो को Şuड इपने बात को आदेश जिया उस संदर्ब मेंで इतना कहto कि हमारे शांती के संदर में और सबसे जितने भाई यहां पर मजूद हैं वो हिंदू हो या मुसलमान हो यहां पर कि इश्वर ने और मैं तो आप तो कहते रहें कि इश्वर और अलग हैं हमसे तो कुरान नहीं का यह कि अमत अदूफ अलोर अस्मार रोजना जिस नाम से दिल्चायग बगारो सारे गुणात्वग और अच्छे नाम उसी के हैं कि हम तो यह समझते हैं कि उसमें भेज नहीं भेज की बात तो यहां पर खतम हो रही है जाकर बनाने कुछ प्रश्म की तौर पर कोई बात आएगी तो उसे मैं सब्जाओंगा लेकिन एक में घटना सुनाना चाहता हूं एक वाक्या बहुत बड़े यहां के हिंदुस्तान के भारत वरिष्ट के सबसे बड़े मुसल्मान विद्वानों में से थे वराना मुजाहिद अलसिलाम कास में मैं वो संदेश देना चाहता हूं मुसलिम परसुलाबोर्ड के कुछ थे तो जो यह कहा जा सकता है कि जो टॉप दो तीन अगर आले मुसल्मानों के कोई थे वो यहां पर दोन में से थे अभी कुछ साल पहले उनका दियान है एक बार रामपूर में आये थे वो और रामपूर आने के बाद उन्होंने मैं जह के कुछ कहा था और वो उन्हों ने सिर्फ लोगों को बताने के लिए जो कुछ कहा था वो यह था कि मुसल्मानों को समझाने के लिए उन्दिनों की बात है ये उस ताल की बात है जब महाराष्ट के Allah कि अंदर, कुछ इस तरह की बाते चली थी, हम शहरी है यह नहीं इसका प्रमाण पत्रत हमें देना होगा हर एक को तो उन्हों ने बहुत देर यह भाशर दिया कि हम यहाँ पर हम यहाँ पर इस देश के अंदर हम पार्टनर हैं इस देश के अंदर हम ऐसा नहीं है कि हम किरायदार हूं यहां इसकोटी में जिते ये ये भारतवर्श जो है ये इसके अंदर हम किरायदार नहीं है और तो इसलिए कोई हम से दूसरा पक्ष ये कहे कि तुम अपने भारती होने का हमें प्रमाण तो हम नहीं देंगे कहा जाएगा तो लड़ेंगे इस पे लड़ना होगा तो लड़ा अगर आपकी ये भावनाएं हैं अगर आप ये कहते हैं कि हम यहां पार्टनर हैं हम किरायदार नहीं है तो फिर पार्टनर की और मालिक की भावनाएं तो यह होती है कि ये भावनाएं होने चाहिए कि फिर हम अपनी इमारत का और अपनी बिल्डिंग के कोई कोई पोना भी नहीं नहीं घड़ने देंगे और अगर यह भावनाय नहीं तो तो मैं सिर्फ यह मेसज शांती के नाम पर मैं सिर्फ पहुंचाना चाहता था अपने की मुसल्मान भाईयों को और इसा इस इतिला के लिए हिंदु भाईयों को मैं ने दिया है कि बहुत बड़े आलिने यह बात करें थी वा किए वहां की दिपनाने के लिए को वहां पर हिंदु भाई मोजूद नहीं थे हम इस मुहबत के साथ में देश का वीवाजन हुआ कि यह लोग यह लोग ना मुसल्मानों की वा ना हिंदो की वज़ा से यह तो इस उनकी वज़ा से उनकी वज़ा दिया वा इस वा नहीं बात पूछना चाहता हूं कि क्या यह विवाजन जो था जो देश का विवाजन हुआ नाइटीन फॉटी तेवन, ननिस सो से जालेस में क्या यह पहला विवाजन था, क्या देश इससे पहले विवाज़त नहीं हुआ था हमारे देश की सिमाई जो हैं वो तो वहां तक थी जिसके इंडोनेशिया भी था जिसमें मलेशिया भी जा जिसमें धायलिंग भी था जिसमें कॉरिया भी था जिसमें कमबोडिया भी था जिसमें इडर अफगानिस्तान भी था उधर इरान भी था ये कब विवाजित हुआ थ यह नहीं तो यह सब्सक्राइब बेएै विवाजन किदी की वज़ा से नहीं होता, ना हिंदू, मैं विवाजन की बाद सिर्फ धर्दिक नहीं कर रहा, दिल मटते हैं, तो मकान के अंदर, अपने घर के अंदर, दो सगे भाई जो है, उनकी वो एक दीवार बना लेते हैं बीच में, खड़ी कर लेते हैं, और इतनी ग नफरतों को हटाएंगे तो बहुत सी चीज़ है, ग्यान की भी समझ में आजाएंगी, पहले नफरत हटाता होगा, जब नफरत जब दिलों का विवाजन खतम होगा, धर्टी का भी नहीं होगा, दिलों के विवाजन हुए थे, मुसलमान तो थे ही नहीं आपर जो आएज नफरत खतम हो जाए, तो एक खिलकी भी खुलती है दिवार में, आना जाना शुरू हो जाता है, एक खिलकी खुलती है नफरत खतम हो, लेकिन अगर नफरत मुहबत से परिवर्तित हो जाए, मुहबत वापस आ जाए, तो दिवार गिरती है, जर्मनी में गिरी है, और वो ख मुहबत के साथ में करें जो कुछ भी बात करें आगे बैटें एक दूसरे के दोस्त बंकर का तरें कॉरां मुझारा जासिए विदाateg विदेर्वान करना चाहता हूं इस मुहब्बत की परिश्यती में बैठें तो आप फिर अगला विश्य कोई साभी ले लिए उसके साथ बैठें इस अंदाज में हो कि हमें एक दूसरी को पर कोई तंस करना है कोई कठाश करना है को ऐसी बात चाहिए कि दोग हस पड़े और वो भी पहले से अब अब पहले से मुझे भी बता हो कि यह बाद तो आएगी वड़ी अजीब बाद हो गई तो इसलिए और मैं जवाद दे सकता हूं लेकिन मैंने इसलिए कि मुझे वो उसके घुल्भावला एसी मैंसूत हूँ इसलिए लिए फिर हम कभी बैठें जब कभी भी मैं चाहता अब जो आयात मैं पुरान से प्रस्तुत किया है अगर वो अत पुरान में नहीं है तो उसके लिए जिमादार में हूँ अगर वो है कुरान में जिसर्फ इसायद भर्की पढ़ती हैं पढ़ती हो नियुक्त देख रहा हुग मैं यह बांतों गलत नहीं किया होगा अगरे पर आपके हाथ समझने में गलती होगे मैं यह मालए एंचु वी एंची वुगाड़ेटी वर्किन मर्या मेरी वी ड्रीथिट इंटू अगर्ड़िव फर्शर्ट और गार्में इक इपना इनों गलत लगाएं तो गना इंट लगा एंग विज्य नहीं बालू और जो किसे कहते हैं मुझे नहीं मालू है ठोड़ दी रगए आदम के लिए इसलिए मैं असलत मर्यम के लिए आप मुझे बोल ने दिए आप जब गोल गया तो उसमरे कुछ नहीं कहा तो ऐसा है मैंने जो कुछ भी कहा अब तक सब पुरान से ही कहा है पुरान से बाहर एक भी शब्द मैंने परमान के लिए नहीं कहा और अगर मुझे कोई ये सिद्ध कर दे कैसे बना है पुरा मुझे ये कोई सिद्ध कर दे परमानित कर दे कि यह आयत मैंने पुरान की नहीं प कि शब्द आया है दीन, दीन की मानी है मजभव, दीन की मानी है मत, दीन की मानी है मतंतर, वो मैं नहीं कह रहा हूँ, करीम लोगात, अर्भी के शब्द कोश कह रहा है, यहां पर विस्वाह लोगात भी मेरे पास मौज़ू है, दीन की मानी धर्मता नहीं होता, दीन की मानी हो पहली बात दूसरी बात पिर अल्ला पर मैं आ रहा हूँ कि अल्ला रह्मान और रहीम है, रहम करने वाला देयालू है, अच्छा बंदोजरा जिम्मेदारी के साथ ये अपने-अपने मन को हिड़े को टटोल लेना, कि पिछले 21 दिसंबर को बकरीद मनाया गया या इदुस्व मनाया गया, उस इदुस्वा के दिन में नमालुम इस ब्रमान में लाकों और करोड़ों पशों के गले में छूरी चलाया गया, अल्ला अगर रह्म करने वाला देयालू है, तो उन जीवों पर भी अल्ला का रहम है? जबकि बेदिकत जीवों पर रहम होता तो जीवों पर अ कर दूंगा एक गंटा दीजे का साबित कर दूंगा है मेरा आप जब कह रहे हैं तो उसमा मैंने नहीं आपको भी कह दिया मुझे भी कह दिया और फिर मैं निवेदन कर रहा हूं बंदा हाजिर है और मेरा ये लिखित प्रश्णबली में पकड़ाओंगा मैं ये इवेदन किया कि अगले मीटिंग में उठाएं अगले प्रेश्म भी उठा रही है और बो तो छोड़ दिया जाएगा जवाद उतर नहीं दिया जाएगा तो शाम तक चलेगा अगले प्रेश्म भी रही है बार करेंगा जोड़ दो लोगों के मन के अंदर को छोड़ कर जाने प्रफिक ट्रप्रश्म भी यह जिसको उतर यह नहीं दिया जाएगा में पुल्कों करते हैं इतने के मंद में कुछ रहे हैं तो कहा था कि दीन के माने धर्म है दिन माने माजब नहीं कर दो अर्भी में है ना उर्दू में है ना फार्सी में है ना अंग्रेजी में है ना संस्कित को छोड़कर किसी लेंग्वेज में है और कोई लेंग्वेज भी नहीं है एक बापा और मैं कहा दे रहा हूं कि धर्म तो बहुत मुची चीज है धर्म शाद ही नहीं है इन लोग गृषिए पर होता है तो डेलमार्क में पहुंचा और खास करके डेलमार्क की जब मैं गया तो उन लोगों से मिलने के लिए मेरी इच्छा अगर आप जिए और आपका पहला रिलिजन था इसाइट के लेगा है आपने संपरदाय बदला है धर्म तो नहीं बदल पाए उसने कहां कि नहीं हैं आप पहले ही साइज संपरदाय में थे अब बोद संपरदाय में हैं तो बोले, नहीं, रिलीजार माने धर्म होता है, मैंने का अंग्रेजी में रिलीजार शब नहीं है, आपके पास क्या प्रमान है, मैंने का तुम्हारा देल मार घी पहला करता है, अंग्रेजी में घी बोलो जा रहा है, उसने बोला बटर, मैंने का बटर माने मक्कान मा पूछ केवल अंग्रेजी में नहीं अर्भी में भी दर्व शब्द नहीं है ओर धीं को मैंने कह रहा हूं यहां करीमुलोगाद अर्वी शब्दखे और मस्पाहुलोगाद भी अर्वी शब्दखे यह दीन यहां पर मजभव पंथ शाफ लिखा है तो इसलिए मैं इवेदन करना हूँ, धर्म, मानव, मात्र के लिए होता है, इश्वर्पदत होता है, मजभ व्यक्ति विशेश के द्वारा चलाया हुआ होता है, महत्मा भुद्ध से पहले कोई बोदिश नहीं था, माधिर स्वामी से पहले कोई जैनी नहीं था, ये सब व्य इश्वर्पदत होता है, जो धर्म, मानव, मात्र के लिए होता है, जिसमें चेंजिंग आने के लिए कोई जगा नहीं है, कोई गुंजाश नहीं है, सुरही प्रकाश देने में किसी के साथ भेदाव नहीं करता है, तो मानव, मात्र के लिए धर्म होना चाहिए, नके जाती विशेश के लिए वारिक विशेश के लिए संप्रदाई विशेश के लिए उसका नाम मत है उसका नाम मजभ है उसी का नाम पंत है उसी का नाम रिलीजन है उसी का नाम मतांतर है धर्म अपने आप में पूर नहीं हो पाएगा इसलिए धर्म शब्द कहीं पर ही नहीं है एक सं इस सच्चाई के तहर तक पहुशने के लिए हम लोगों को और समय चाहिए ये मैं भी इसमें सिक्रिति दे रहा हूं और हमारे दोनों डाक्टर ने प्रयास किया है जो हमारे भाई तारिक साथ से भी पहले ही मेरा 27 मार्च को बार्कालाब करने के लिए स्वामी जी के अध्यक् परिपाटी इन्होंने चलाया है ये मेरे लिए बहुत आच्छी बात है और मैं यह काम 26 वर्षों से कर रहा हूँ समगर भिशो के आनण मे मैं धर्म क्या है उसी धर्म का ही मैं प्रचार कर रहा हूँ जो धर्म मानो मातर के लिए है वेक्टिविशेष क adults नहीं वैक्ति विशेश के लिए संपरदाय वैक्ति विशेश के दुआरा चला रहा होता है इश्वर प्रदत नहीं होता है मैं उसी संदर में 26 वर्षों से काम करा हूं रही बात के इसलाम अपने आप में दीन है या धर्म है तो मैं छोटा साही एक प्रशन यहां दे रहा हू और इसमें बकायदा मैं साफ लिखा हूँ के इसलाम जगत के भीज़वानों से काटीप अफर सुषन सही जवार मिलने पर इसलाम सीगार यह मेरा है इसका और इसके उपर मैं लिखा हूँ के कौन कह रहा हूँ मुझे ना देखे मैं क्या कह रहा हूँ उस पर विचार करें और ये मैं अपने अजड़की के हाथ से मैं भाई साथ तक पहुचाना चाहता हो कि मेरे ये लिकी सवाल है अर लिकी जबाब अगर मिल जाए तो सोपासो बेटर बाकि ये प्रयास है जो ये प्रयास हम लोगों का जारी रहना ही चाहिए क्योंकि हम लोगों का मंशा अगर यही है कि मानों मात्र के अंदर में हम शांती की स्थाफना चाहते हैं और ये समाज कभी उन्देश ही है संसार का उपकार करना इस समाज का मुख उन्देश है कि उन्नती में अपनी उन्नती समझनी चाहिए अगर इसमें आप ही चुक है तो बंदा हाजिर है और मैं मरते दम तक आपके साथ दूमा यह मैं वादा कर रहा हूं एतने लोगों के बीच में इनी शब्दों के साथ पुरह सवी लोगों में बहुत बगनवाद पंदो एक छोटी सी बात एक छोटा सामिवेदन मेरे अपने मन की बात है यह शब्द का जाया है आप बैंजाये खड़े हैं तारीक साथ हर्म शब्द पर मैंने एक बार तथकाली राष हम एक शब्द अखवार में हर जगह सुनते हैं सामप्रदाई कंगे हका ध्यान चाहूंगा सामप्रदाई कंगे तभी आपने किसी बीव्यक्तिय ने सुना थार्मी तंग कोई हाथ उठा करके बोले कहीं अखवार में पढ़ाओ धार्मी तंग हाँ दो संप्रदाई के धार्मी के दंगे नहीं हो लिखनो दंगे संप्रदाई को अब किसी राजनेता से पूछे वो धर्म की संप्रदाई की परिभाशा करी तो समझ वा जाए क्या होते हैं डेफिनेशन है में अचा काली गाय को आप भैस कह देंगे कोई बच्चा छोटा साथ पीस सुनने के लि परसी है देखने में जिए लगे है के देभैंस लेकिन गाय की लटकन को देख करके आप कहेंगे कि ये गाय है और जिए धर्म की संप्रदाई की परिभाशा कर दीजिए दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा मैंने फिर कहा था स्वामी दयानग ने बात करी थर्मेगों बस संप्रदाए मैं जब यह कहता हूं मैं छोटी सी बात कहके विराम दूंगा जब यह मैं कहता हूं यह मिरा मित्र है इसने चोरी करी नहीं मिरा मित्र है पस यह संप्रदा तो कि इसने कर तो काम कोई भी एक पीस अंसार में यहां सकता इसने चोरी की, जारी की अच्छा काम की, अच्छा है मेरा मित्रह इसरी ए और जम मैं ये कहता हूँ कि तारिक साथ तारिक साथ बढ़िया आदमी है तारिक साथ ने बढ़िया बोला महिंदरपाल जी ने बढ़िया बोला तारिक साथ कहेंगे महिंदरपाल जी इस रूप में बढ़िया आदमी है अच्छे वक्ता है कु महेंदर पाल जी आहा रे कोंुभा आरीं और तारीक साब मौमनांस हैं इसलिए ये अधुश्यद वर को काटेंगे ही ये संपरदाय हो गया धर्म उसको हो गया जो ऑगा जो सही को सही और गलत को गलत कहा जाएगा उसको बंदू क्या कहेंगे और संपरदाय उसको कहेंगे जहां मैं अपनी आत्मा को गिरा करके गलत बात का समर्चन करने लगता हूं उसको संपरदाय मैं इस जयतिक चर्चाया मिल करूंगा और दोनों विद्वानों से न के वल दोनों विद्वानों से बलकि अगर मैं ये शब्द कहूं कि दोनों पक्षों से यहाँ यहाँ यह आदेश हुआ है यह गोश्रा करने का नीचे नास्ति की उस्था है आद संगोश्थी का जो कारितन चला है यह लगभग पौने तीन घंटे चला है और पौने तीन घंटों में दोनों विद्वानों ने अपने अपने विचाथ बलवी सरल भासा में आप तक पहुचाने की पोशिस करी है यह मुझे लगता है कि दोनों की भासा ऐसी थी आप सबने समझ लिए होगी बली प्रकार से आपकी समझे में आई है मैं दो आद्मियों का धन्यावाद कर दूं पहले जो दो डाक्टर है दी यह दी के आ लिए दी और अपने सतीस आ लिए दी ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि महर्शी दैरंग से पहले भी सास्त्राथ नहीं होते थे और सच पो सच जोट को जोट समझने के लिए महर्शी दैरंग ने सास्त्राथ किये थे और उनके बाद भी बहुत दिनों तक सास्त्राथों की परंपरा चलती रही लेकिन अब आलस और परमात के कारण सास्त्राथ बंद हो गए थे यह धन्यवाद के पात इसलिए क्योंकि इन्होंने इस सास्त्राथ की परंपरा को जिंदा कर दिया और दो व्यक्ति मतारिक साब का भी धन्यवाद करूँगा क्योंकि अधी कांस मुसल्मान लोगों से अब तक जो भी बात हुई है वो बस एक जवाद दिया करते है कि यहां तर्क वर्की की कोई भी गुंजाईस नहीं है जो वाँ लिखा वोई ठीक है बहुत सो से बात हुई है हमारी कि जो वाँ लिखा बस वोई ठीक है जिसमें तर्क वितर्क करने की कोई भी गुंजाइस नहीं है और ये राश्रपती महोदय आपके गुजरात के अंदर आपने सुनाओगा मेरे साथी हैं धर्म बंदू जी बहुत विशाल आश्रम है कई साल पहले वहां वो पधारे थे उनका बहुत विशाल भारिकरम था और ये हमारे सामने कि बात है धर्म बंदू जी ने ही ये बात करih थी लाश्रपती महोदय कुरान के अंदर जो कुछ आपत्ति जनक आएते वताई जाती है उनका क्या किया जाए आपकोंसे सहमत है क्या उनका रे तुम कुरान पर भी शंका करते हो उसमें तो संका की कोई गुंजाइस है ही नह कि संका की गुंजाइस नहीं है या वेदवाली कहते यह बता तो जब लगता है दो विद्वार आमने सामने बैठ करके चर्चाय चलते तो आज रहे चर्चा चेहिए से सबसे पहले तो आपको जो अंजानों है जोनों ने अब तक पुरान की कोई बास सुनी नहीं होगी या व कि अधिकास जितने भी मतमतांतर सब मंचों से अक्साब हिंदूों में सारे के सारे भगवान से मिलाने के ठेकेदार मिलें आपको भगवान से मिला जाता है भगवान से ऐसी मिला जाता है लिकित आरी समार भगवान से मिलने से पहले जमीन पर रहने का तरीका सिका उसका कहत और एक सेकंड के लिए यह दी मान भी लें कि ऐसा बदमास आदमी मुक्ती में चरा गया तो यह याद रखना कि जिसे यहां रहने का तरीका नहीं आए वो मुक्ती में चैंसे नहीं रहेगा अन्द दूसरों पर रहने देगा एक सेकंड के लिए मान लोगे तो सबसे पहली बात है कि जमीन पर रहने का तरीका आना चाहिए जमीन पर किस तरह से रहा जाता है यह सांप्रदाइक दंडे क्यों होते हैं अगली बार इस विशे पर या तो अभी से आपनो या आगे फिर निश्चे कर लेना यह दंडे क्यों होते हैं और जितने भी प्रशन अभी पंडिजी ने लिखतर के दिये हैं लिखित रूप में आजाए यह मंच से आजाए जैसे भी आए खुशी की बात यह है कि यदि इसी तरह से वार्तानाब चलता रहेगा तो जैसे आज बहुत से सोपीन सुने के लिए हैं इनके भी दि अच्छा है और यह परंप्रा बनी रहे आगे भी बुन सेयर में यहां भी कहीं दिस सास्तराइब भूते रहें तो लोगों को बहुत ज्यादा लाव बश्का जयान का दान देना तालिम का दान दे देना सबसे बड़ा दान माना जाता है और आज जो यह बड़े सोहां पू आप सब ने उस बात को पूरे तर से निभाया है तो आप सब सुरोताओं का भी धन्यावाद है अब यहां से आप वैसे ही निजाएंगे कुछ खापी करके जाएंगे हमारे लोगों नेचे कुछ जलपान की विवस्ता की हुई है तो अध्यक्ष महुदै यदि और कुछ कहना चाहिए तो कहेंगे रबात में समाथा आप सब्सक्राइब को यह देलू कि मैंने जो सवाल निकर के दिया है तो हमारे वित्र को दिया है इनके पास सिमित है लेकिन आप लोगों को अगर महंदरपाल को जानना है तो मैं अपना व देखें उसमें क्या हो रहा है कैसे हो रहा है इंटरनेट पे www.youtube.com truth wisdom t-r-u-t-h how y-u-t-u-b-e www.youtube.com dot com प्लीक truth wisdom t-r-u-t-h w-i-s-d-o-m-2008 तो उसमें देखेंगे स्वम्यगरत दुनिया में तेहल का मचाया हुआ है अब तक लगबग धाई हजार लोगों ने उसको देखा है और विशेश रूप में वह डाक्टर जाकी नाइक को ही संभोधित किया है उसमें जाकी नाइक सिबेरा निरंता 2004 से चल दाएट तो पहले पत्रचार के मादब से भलाता था अब इंटरनेट के मादब से चल जाएए और इसी परकार के अनेक प्रशनल भी स्वामी जी राश्पती जी के लिए राश्पती को भी माई इस तरीके से लिखा ता जब वह वाश्पती थे तहां धरा हो रहा है गया वो गयान और विज्या तोसमें मैंने लिखा के एक आदमी आकर के कहा कि एक बख्री को मैंने देखा रेल को धक्का देकर पट्टी से संभव कैसा है यह सारा प्रशन मैं कर चुका हूं और मेरा निरंतर 26 बर्शों से ही काम चल दा है समगर भारत में ही यह पीतु पिश्यू के आनन में और जो शौकी लोग है उन्नों को मैं पता बता दिया हूं उस वेबसाइट को देखें और उसमें संचाय को जानने का प्र आति स्वर्म संथिया यह आनने को जानने को जानने को किया दिया है वो भी और गुजिया में आरिखेंगीं झाल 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 झाल